नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे संस्कृत सरस्वती परिवार में। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, टेस्ट सीरीज की इस कक्षा में आगे की सीरीज हम लेकर चल रहे हैं। इससे पहले की सीरीज में भी हमने स्वर संधि संबंधी कई महत्वपूर्ण सवालों को हल किया है, जिसके अंतर्गत हमने संधि के अर्थ से संबंधित, संधि की परिभाषा से संबंधित और उसके बाद में हमने सवर्ण दीर्घ संधि से संबंधित, गुण संधि से संबंधित और वृद्धि संधि से संबंधित सवालों को हल कर लिया है। संधि के इसी प्रसंग में आगे आज हम पढ़ेंगे यण संधि और अयादि संधि, पूर्वरूप, पररूप और प्रकृति भाव संधि से संबंधित कुछ विशेष महत्वपूर्ण। प्यारे साथियों नमस्कार, सभी को सुप्रभातम, राधे राधे, जय राम जी की प्रणाम। <clears throat> बुला लो सबको भाई साहब, जल्दी से वीडियो के लिंक को शेयर कर दो और बुला लो आप सभी को। कोई लेट आता है, कोई सो रहा है, सर मैं तो लेट हो गया, लेट हो गई, तो सभी एक साथ आ जाया करो, है कि नहीं। नमस्कार, राधे राधे, प्रणाम, आप सभी को प्रणाम। <clears throat> राम अवतार जी नमस्कार, आर के यादव साहब नमस्कार, ममता जी नमस्कार, सुनीति जी नमस्कार, आप सभी को प्रणाम भाई। सभी को मेरी तरफ से बहुत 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 इस नव प्रभात की शुभकामनाएं। नया जीवन नव सुप्रभात के साथ हमारा प्रारंभ हुआ है। ईश्वर का धन्यवाद हम करते हैं कि एक और नया सवेरा जीवन का हमको दिया है। <clears throat> बुला लो एक बार, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सारे साथी हमारे आ जाएं और हम आगे कक्षा को विधिवत प्रारंभ कर लें। प्रणाम, नमस्कार, नमस्ते। <clears throat> बहुत अच्छी बात है। चलें सर, वीडियो को जैसे ही आप लोग जुड़ें शेयर करते रहिएगा और टेलीग्राम का और संस्कृत सरस्वती मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक लगातार आपको कमेंट्स में किया जा रहा है। भाई साहब लगातार कमेंट्स करते रहिएगा आप, तो आप जो मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं वो डाउनलोड भी कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर जो नया टॉपिक है, कल की क्लास हमारी बहुत अच्छी रही, इसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ। काफ़ी इमोशनल मैंने मैसेज डाला था टेलीग्राम पे, <laughs> आप उसको दिल से ले गए, चलो अच्छी बात है। <clears throat> इसी तरह आप जोड़ते रहे, अच्छा लगता है। देखा होगा आपने कितना उत्साह से मैं पढ़ा रहा था, जबकि सारे दिन भाग दौड़ करके आया था मैं, लेकिन आप लोगों का इतना जो देखा मैंने प्यार प्रेम, तो अपने आप ही ऊर्जा आ जाती है। इसी तरह आप बढ़ाते रहिएगा, एक दिन आएगा जब REET की वैकेंसी के अंतर्गत ही हम यूट्यूब चैनल पर दस हज़ार से ज़्यादा लोग एक साथ लाइव दिखेंगे। ये जो मेरी उम्मीद और आशा की किरण थी वो कल रात की क्लास में जो है मुझे लगी। जोड़ें आप, आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूँ मैं तो बनता भी है ना। तो आप जो और भी साथी हैं उनको भी आप जोड़ें, नए टॉपिक हैं आपके, पढ़ने में आपको हेल्प मिलेगी। बहुत ठीक है, सब अपनी तरफ से काम कर ही रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि मैं बहुत सरलता से और तो अलग तरीके से आपको बिल्कुल आराम आराम से मैं सब सिखा सकता हूँ, इसलिए मैं थोड़ा मेहनत ज़्यादा करता हूँ और आपसे उम्मीदें भी ज़्यादा करता हूँ। नमस्कार, प्रणाम सभी को, सुप्रभात। <clears throat> चलें भैया आगे बढ़े। हम दोस्तों पिछला जो हमारा प्रश्न था उस प्रश्न में हम चर्चा कर रहे थे हम किसकी, वृद्धि संधि की। और अंतिम प्रश्न जैसा कि आप देख रहे होंगे आपके सामने है, कुत्र नास्ति वृद्धि संधि, कहाँ वृद्धि संधि नहीं है। तो इसको हम पढ़ लिए थे कि सदा ऋणम में गुण संधि का कार्य हुआ है, यहाँ वृद्धि संधि का कार्य नहीं हुआ है, क्योंकि प्र, वस्तर, कंबल, वसन, दश, ऋण आदि शब्दों के पूर्व में रहने पर और बाद में ऋण शब्द रहने पर ही वृद्धि संधि का कार्य होता है। ऋण शब्द से पहले और शब्द हो, उत्तम ऋण हो तो उत्तम ऋण ही बनेगा, अधम ऋण हो तो अधम ऋण ही बनेगा, और सदा प्लस ऋण है तो सदऋण ही बनेगा, महा प्लस ऋण है तो महाऋण ही बनेगा। ठीक है, इसके आगे के जो हमारे सवाल हैं उनकी चर्चा हम कर रहे हैं। एक बार शेयर कर दो भैया जल्दी से, है ना। यहाँ पर भी हज़ार प्लस लोग ही रहने चाहिए ताकि आत्मसम्मान, मान सम्मान से हम लोग पढ़ सकें। सरस्वती का आशीर्वाद आपको मिलेगा, ऐसी मैं कामना करता हूँ। ठीक है, <clears throat> तो प्रश्नों की श्रृंखला में आगे ले चलता हूँ, कुछ देर के लिए मैं गायब हो जाता हूँ, है ना। चलिए साहब दोस्तों तेईसवां प्रश्न है, यण संधि से हम प्रारंभ कर रहे हैं। कस्मिन पदे यण संधि कार्यम न अभवत, किस पद में, किस शब्द में यण संधि का कार्य नहीं हुआ है। <clears throat> जिसमें भी यण संधि का कार्य नहीं, उसका जवाब आपको देना है। <clears throat> जल्दी से बताइए साहब, कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें यण संधि का कार्य नहीं हुआ है? सुधि प्लस उपास्य है, शुद्धि उपास्य में हुआ है या नहीं हुआ? उप प्लस शिक्षा उपेक्षा में हुआ कि नहीं हुआ? उ प्लस रिक्षा वृक्ष इसमें हुआ कि नहीं हुआ? मधु प्लस अरि मध्वरी इसमें हुआ कि नहीं हुआ? बहुत बढ़िया। <clears throat> जवाब दिया करो कमेंट्स बॉक्स में। जैसे आप कल घटिका दर्शन पढ़ रहे थे, आप लगातार कमेंट्स दे रहे थे, तो बहुत अच्छा लगता है। चलिए साहब, मिल गया जवाब आप सभी को। यहाँ एक ऐसा उदाहरण है उप प्लस इच्छा उपेक्षा, जिसके अंतर्गत यण संधि कार्य नहीं हुआ है। तो रूप तो सही बना है, क्योंकि आगे क्या है उपेक्षा में अ है, पीछे क्या है ई है, और हमने ये नियम पढ़ रखा है सामान्य कि जब ए और आ के बाद में ए उ रिल री इन चार स्वरों में से कोई सा भी स्वर हो, चाहे ह्रस्व री, दीर्घ री, ह्रस्व ई, दीर्घ ई, ह्रस्व उ या दीर्घ उ या री हो, अब री का दीर्घ तो होता नहीं है तो ह्रस्व ही मिलेगा आपको। तो वहाँ पर हम गुण संधि का कार्य करते हैं। यहाँ पर ए और ई मिलकर के दोनों के स्थान पर क्या आदेश हो गया है, ए आदेश हो गया। तो यहाँ वास्तव में संधि का नाम हमसे पूछे तो हम क्या बताएंगे, गुण संधि। और प्रश्न आपका यही था कि किस पद में यण संधि का कार्य नहीं हुआ है, तो उत्तर मिल गया हमको कि उपेक्षा में यण संधि कार्य नहीं, गुण संधि कार्य हुआ है। यहाँ पर आप देख रहे हैं शुद्धि प्लस उपास्य, तो ई के स्थान पर आगे असमान स्वर था, ई को य करके हमने य में उ मिलाया तो यू बन गया, तो शुद्धि उपास्य, यहाँ पर भी यण संधि का कार्य हुआ है। उ प्लस रिक्शा में दोस्तों उ के बाद में उ होता तो दीर्घ करते, उ के बाद में असमान स्वर है तो यहाँ पर हम उ के स्थान पर क्या करते हैं, व करते हैं। अब आपका व हलंती आता है, उसमें री मिलेगा तो व प्लस री बराबर व्री और आगे अक्षह। बहुत अच्छा उदाहरण है, इसको विशेष रूप से याद रखिएगा। हिंदी भाषा आदि में भी इस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं।
आगे है अपना मधु प्लस अरि मध्वरी, तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं उ है, उसके बाद में भी आपका असमान स्वर अ है, उ के स्थान पर आदेश हुआ व, व में मिला अ तो बताइए क्या बन गया व, तो मध्वरी। मध्वरी भी अच्छा उदाहरण है, शुद्धि उपास्य भी बहुत अच्छा उदाहरण है, ऊ प्लस रिक्शा वृक्ष भी अच्छा उदाहरण है, और इन सभी में आपकी जो संधि हुई उसका नाम यण संधि है। ये एक ऐसा उदाहरण है जिसमें संधि कार्य तो सही है लेकिन संधि का नाम यण नहीं बल्कि गुण संधि है। बहुत बढ़िया। <clears throat> आगे चलते हैं, अगला प्रश्न हमारा आज हम स्टार्ट करते हैं एक लाख से। बहुत प्यारा प्रश्न है, जवाब दीजिएगा। ये रहा प्रश्न आपके सामने, कुत्र कहाँ नास्ति नहीं है यण संधि। ये उदाहरण भी कुछ इसी तरह का है कि यहाँ पर बताइए गुण संधि, कहाँ पर बताइए यण संधि नहीं है। तो जिसमें भी यण संधि नहीं है वो आपका जवाब हो जाएगा। तो जल्दी से कमेंट्स करके बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। नी प्लस ऊनः न्यूनः, या फिर अनु प्लस अयः अन्वयः, स्व प्लस आगतम स्वागतम, या फिर सु प्लस आगतम स्वागतम। कौन सा उदाहरण है जहां पर यण संधि नहीं है? कमेंट्स करके बताइए जल्दी से। विनोद जी, रामअवतार जी, हेमंत जी, अनुप्रिया जी, <clears throat> बढ़िया है, जवाब सही दे रहे हैं आप सभी। कहाँ पर यण संधि नहीं है वो आपको बताना है। मिला जवाब आप सभी को? बहुत अच्छी, मिल गया सभी को भाई। स्वागतम शब्द का निर्माण दो तरह से होता है। स्व प्लस आगतम, जो स्वागतम शब्द बना है ये आपका उत्तर हो गया। अब ये कैसे उत्तर हुआ वो भी हम समझते हैं। देखिए स्व में अ है, आगतम में आ है, ए और आ मिलेंगे, पूर्व स्वर आपका अ है, पर स्वर आपका आ है, ए और आ मिलकर के दीर्घ संधि में बताइए क्या बनेगा? आ बनेगा ना। तो यहाँ पर सवर्ण दीर्घ संधि है, यहाँ पर यण संधि नहीं है, इसलिए आपका उत्तर क्या हो गया? स। अब बाकी के जो ऑप्शन है वो भी परीक्षा की दृष्टि से बहुत अच्छे हैं, इनको भी देखना जरूरी है। नी प्लस ऊनः में नी में रस्व ई है, आगे ऊना में दीर्घ ऊ है, नी के स्थान पर यह करोगे तो यहाँ शब्द बनेगा न्य, और आगे ऊ मिलाओगे तो क्या बन गया? न्यूनः, यण संधि का कार्य हुआ। अनु प्लस अयः, ऊ के स्थान पर हम करेंगे व, तो अनु की जगह अन्व बन जाएगा, अय मिला दीजिए अन्वय हो गया। सु प्लस आगतम, सु में जो ऊ है उसके स्थान पर वह आदेश आता है यण संधि में, आ मिलेगा तो क्या बन जाएगा? स्वागतम। अब यहाँ पर आपके दिमाग में चल रहा होगा कि स्व प्लस आगतम भी स्वागतम बना सर दीर्घ संधि में, सु प्लस आगतम में भी स्वागतम बना यण संधि में, तो सर परीक्षा में हमसे स्वागतम में यदि कोई संधि का नाम पूछ ले तो हम फिर उसमें संधि का नाम क्या बताएं, ऐसा आपके दिमाग में प्रश्न आ सकता है। प्यारे साथियों इसको समझिएगा, मैं ध्यान से मैं जो बोल रहा हूँ कि स्व प्लस आगतम स्वागतम ऐसा पूरा लिख करके प्रश्न दे देवे तब तो आपको समस्या होनी ही नहीं चाहिए कि स्व और आगतम दे करके स्वागतम बनाए हुआ रूप दे दे। खुद कह रहा है कि स्व प्लस आगतम स्वागतम, तब इसका रूप बताइए संधि का नाम क्या है, तो दीर्घ संधि। वो आपसे कह दे कि सु प्लस आगतम बराबर स्वागतम, तब भी आपको यहाँ समस्या नहीं कि सु दे रखा है, इसका मतलब यण संधि है। लेकिन परीक्षा में सिर्फ इतना दे दे कि स्वागतम का संधि विच्छेद या स्वागतम में संधि का नाम बताइए, तब आपके लिए थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, पर आप कोई दिक्कत नहीं, रटने की आवश्यकता ही नहीं है। मैं आपसे पूछता हूं कि स्वागतम शब्द का अर्थ क्या होता है? स्वागतम शब्द से हम क्या अर्थ लेते हैं? व्यवहार में भाषा का जब हम प्रयोग करते हैं तब स्वागतम शब्द का हम क्या अर्थ लेते हैं? स्व आगतम लेते हैं कि जो अपने आप आ गया है उसके लिए स्वागत है, या फिर सु यानी अच्छा है जिसका आगतम आने पर हमें अच्छा लगता हो, जिसके आने से हम प्रसन्न होते हैं, वो स्वागतम है। आप सबको पता है कि जिस अर्थ में स्वागतम शब्द का प्रयोग किया जाता है वो सु प्लस आगतम है। क्यों? क्योंकि जिसका आने से अच्छा लगे वो मेहमान है। हमारे संस्कृति में अतिथि देवो भव कहा गया है। हम मेहमान को भगवान का अवतार समझते हैं, देव का अवतार समझते हैं, है ना। मेहमान के आने पर हम प्रसन्न होते हैं, इसलिए जिसके आने पर अच्छा लगे, इसलिए तो इंग्लिश में क्या लिखा है, सु का अर्थ क्या है, ऑटोमेटिक <clears throat> कम नहीं लिखा होता दरवाजे पर कि ऑटोमेटिक कम, है ना, बल्कि यहाँ क्या लिखा होता है, welcome लिखा होता है। Welcome का मतलब आइए, अच्छा लगा आपके आने से। तो सु अर्थ वाला जो आपका उदाहरण है या प्रसंधि का प्रोग्राम है वो माना जाएगा। तो मान लीजिए कि स्वागतम शब्द आपकी परीक्षा में आ जाए तो आप संधि की प्रायोरिटी किसको देंगे, यण संधि को। और संधि विच्छेद इसका दोनों में से जो इन दोनों में से भी छांटना पड़ जाएगा, ये सही है कि ये सही है, तब आपका उत्तर होना चाहिए नीचे वाला सु प्लस आगतम, जिसके आने पर हमें अच्छा लगे, जिसका आना अच्छा है वो हमारे लिए स्वागत योग्य है। और इसमें संधि का नाम क्या होगा, यण संधि। हाँ, यण संधि ऑप्शन में ना हो तो हम दीर्घ संधि, समझ गए क्या भैया? दोनों ही बातें सही हैं, इसमें दीर्घ संधि है, इसमें यण है, इसमें कौन सी संधि बता दें, दोनों में से भी डिफाइन करना पड़े, अलग करना पड़े, तब आप यण संधि ही बताएंगे। इसके बाद हम चलते हैं सीधा हमारे दो लाख के प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या 25 आपके सामने ये रहा। कस्मिन पदे यण संधि ही नास्ति, किस पद में यण संधि नहीं है? देखो मैंने यहाँ पर उल्टा सीधा करके नहीं दिया आपको ना, मैंने इसलिए आपको इस प्रकार के प्रश्न दिए हैं कि आप कम से कम यण संधि के उदाहरणों को भी समझ सकें, जो महत्वपूर्ण उदाहरण आपके यण संधि के उनको पहचान सकें, उनका अभ्यास कर सकें, और जिसमें यण संधि नहीं है वो भी कोई ऐरा गहरा नत्थू खेरा नहीं होगा, वो भी उदाहरण आपका कोई विशेष है, इसलिए मैं उन उदाहरणों को यहाँ डाल रहा हूँ। चलिए, वीडियो को शेयर नहीं किया है ना आपने अभी तक, जल्दी से शेयर करें और जल्दी से जल्दी अधिकतम संख्या में यहाँ लोगों को जोड़ें, बढ़ाएं अपने परिवार को, समृद्ध परिवार, सरस्वती परिवार, है कि नहीं? तो इस टमक टमक जो क्लास है, इस टमक टमक क्लास को आगे बढ़ाओ भैया, ताकि ज़िंदगी में आगे कभी आपको टमक टमक नहीं देखना पड़े, ठीक है? ये टमक टमक क्लास है हमारी। चलो, कस्मिन पदे यण संधि नास्ति, तो किस पद में यण संधि नहीं है हम चेक करते हैं, जल्दी से बताइए। री प्लस अक्षय लक्ष्य, राज प्लस ऋषि राजर्षि, धात्री प्लस अंश धात्रंश, मति प्लस आशा मत्यासा। कौन सा ऐसा उदाहरण है जहां पर यण संधि का कार्य नहीं हुआ है? अ, ब, स या द. जल्दी बताओ, कमेंट्स में ढिलाई मत बरता करो, इसका कमेंट्स दे डाला तो फिर लाइव झिंगा लाला। <clears throat> चलो भैया, मिल गया सभी को, बहुत बढ़िया। राज प्लस ऋषि जो है उससे शब्द आपने बनाया राजर्षि। राज में आगे अ है, ऋषि में री है, अ के बाद अ हो तो दीर्घ होता, री से पहले री होता तो दीर्घ होता, लेकिन अ के बाद री है तो निश्चित रूप से अ के बाद री, री, ई, उ।
इन सभी स्वरों के होने पर हम गुण संधि का कार्य करते हैं और अ और री मिलकर के जो गुण होता है वो अ होता है, लेकिन वो र साथ लेकर आता है, इसलिए आपका रूप क्या बनता है? अर। तो राज से री जोड़ दो, राजर बन गया राजर्षि। देव से री होता तो देवर बन जाता देवर्षि। महा से होता तो महर बन जाता महर्षि। ब्रह्मा से होता तो ब्रह्मा प्लस ऋषि ब्रह्मर्षि, इस प्रकार से आपके रूप होते हैं। तो दोस्तों इसमें वास्तव में संधि का नाम क्या है? गुण संधि है, न कि यण संधि है। बाकी के उदाहरणों को भी जरा एक नजर। री है, असमान स्वर है, री के स्थान पर लय आता है, लय में अ मिलेगा तो लक्ष्य बन गया। धातृंश में त में री है, उसको आप र करेंगे तो यहाँ त है, पीछे री है, री के स्थान पर र कर दीजिएगा तो आगे भी त, पीछे र रहेगा, त और र मिलकर के क्या बनता है? त्रा, इसलिए धात्रंशः। मति प्लस आशा में ई है, आगे आ है, ए की जगह ये आएगा तो ती की जगह त्य, त्य में मिलाओ आत्या, मति प्लस आशा मत्यासा, है ना भाई। तो तीनों उदाहरण भी अच्छे हैं यण संधि के लिहाज से, इनको भी आप समझिएगा। परीक्षा में इनमें से कोई ना कोई उदाहरण आपकी परीक्षा में मिलने की प्रबल संभावना रहती है। फिर ये मत कहना सर आपने बताया नहीं था हमको, कोई भी फिजूल उदाहरण आपको यहाँ नहीं मिलेगा। तो राजर्षि में गुण संधि कार्य हुआ है, बाकी सभी में धात्रंश, मत्यासा और लक्ष्य में यण संधि का कार्य हुआ है। तो जिसमें नहीं होना था वो हमारा उत्तर है, इसलिए हमने छांट लिया। अगला प्रश्न मैं लेकर आता हूं आपके सामने, खतरनाक प्रश्न है। सामान्य कुछ सूत्रों का भी आपको ध्यान होना चाहिए, कुछ सूत्रों का स्मरण भी आपको होना चाहिए। समीचीनम अस्ति, कौन सी बात समीचीन है? एको यणची यण संधि का सूत्र है, एचो अयावायावह है ना, अयादि संधि का सूत्र है, एंगह पदांतादति पूर्वरूप संधि का सूत्र है, सर्वे समीचीनम, या फिर सारे के सारे ही क्या हैं, समीचीन हैं। जल्दी से उत्तर दीजिए क्योंकि इसका उत्तर दे डाला तो लाइफ चिंगा लाला। समझ में आ रही बात आपकी? बताओ भैया जल्दी से। <clears throat> पकड़ लिया आप इसको तो, है ना, क्योंकि जिसका उत्तर सर्वे मिल जाए तो फिर वहां तो कहना ही क्या। इको यणची जो सूत्र है वो यण संधि का सूत्र है, कहता है एक के स्थान पर यण हो जाता है स्वर पर में हो तो। अयादि संधि का सूत्र कौन है? एच ओ अयवायाव है। एच के स्थान पर यानी ए ओ आई और औ के स्थान पर क्रमशः आई औ आय आव आदेश होते हैं, अयादि का सूत्र है। और एंगह पदांतातिथि सूत्र कहता है कि किसी पद के अंत में ए और ओ हो और उसके बाद में ह्रस्व अ हो तो वहाँ पर ए और ओ ही रहते हैं, पीछे ए क्या हो जाता है, मर जाता है, यानी ए भी ए के समान ही हो जाता है, ए और ए में ए, ओ और ए में ओ ही शेष रहता है। तो पूर्व के रूप शेष रहते हैं, इसलिए पूर्व रूप संधि है। तो इको यणची यण संधि का सूत्र है, एचो अयवायावह अयादि संधि का सूत्र है, एंगह पदांतादति पूर्व रूप संधि का सूत्र है। इससे पहले अका सवर्ण दीर्घ पड़ा में दीर्घ संधि का सूत्र था, आदगुण पड़ा वो गुण संधि का सूत्र था, और वृद्धि संधि के लिए वृद्धि रेची हमने पढ़ा वो वृद्धि संधि का सूत्र था। इस प्रकार से आपकी ये तीन चार पांच संधियां हो जाती है। इसके बाद एक पररूप आएगी जिसको हम एंगी पररूपम पढ़ेंगे, और प्रकृति भाव के लिए आएगा प्लुत प्रज्ञाची नित्यम आदि कई सूत्र हम आगे चर्चा में करेंगे। दोस्तों इसके बाद का सवाल सीधा पांच लाख के लिए आपके सामने ये स्क्रीन पर आप देखेंगे, ये देखिए साहब, कस्मिन पदे अयादि संधि ही नास्ति। यण संधि की चर्चा हमने कर ली है। यण संधि के लगभग पाँच छह सवाल मैंने आपके सामने रखे हैं, जिसमें यण संधि से संबंधित सूत्र को यणची को भी मैंने लिया है, उसके बाद में यण संधि से संबंधित महत्वपूर्ण उदाहरणों को भी मैंने लिया है, और उन महत्वपूर्ण उदाहरणों के साथ साथ में जो उत्तर आपका छांट रहे थे आप गलत उत्तर को या गलत संधि के उदाहरण को, वो भी किसी न किसी संधि का उदाहरण और विशेष उदाहरण था जो परीक्षा की दृष्टि से अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो किस पद में यादि संधि नहीं है आपको बताना है, जल्दी से कमेंट्स बॉक्स में कर कमेंट्स बताइए। और भाई साहब जो कमेंट्स नहीं कर रहे हैं, जो जवाब नहीं दे रहे हैं, टमक टमक सिर्फ देख रहे हैं भैया, तो झपक झपक शेयर भी कर डालो, है ना। लाइक करें वीडियो को, शेयर जरूर करें, अच्छी क्लास हमारी जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़े। संस्कृत सरस्वती जो मोबाइल एप्लीकेशन दिख रहा है ना आपको साइड में, ये <clears throat> इस ऐप को भी डाउन करो भैया। इसको डाउनलोड करोगे तो माँ सरस्वती क्या हो जाएगी, प्रसन्न हो जाएगी। माँ सरस्वती प्रसन्न हो जाएगी तो आपको क्या देगी, वरदान देगी, और आपसे कहेगी जा बच्चे सब्सक्रिप्शन तो ले चाहे ना ले, तो जो सत्रह टेस्ट सीरीज में आपको मुफ्त में उपलब्ध करवा देती हूँ, है ना। तो सत्रह टेस्ट सीरीज आगामी समय में आपको भगवान का मेरुदंड राम सेतु बन करके, राम मार्ग बन करके आएगा। जैसे राम मार्ग के सहारे राम जी ने सीता जी को खोज लिया, हनुमान जी ने सीता को खोज लिया, प्राप्त कर लिया, वैसे ही आप इस सत्रह टेस्ट सीरीज के राम मार्ग के द्वारा परीक्षा, REET भर्ती परीक्षा में संस्कृत विषय में तीस में से तीस प्रश्न के उत्तर प्राप्त करने में, अर्जन करने की क्षमता प्राप्त करेंगे। तो भैया एप्लीकेशन को भी डालो, गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा, प्ले स्टोर पर जाकर के आप संस्कृत सरस्वती इंग्लिश में हिंदी में टाइप करो, वहाँ माँ सरस्वती का इसी प्रकार का लोगो दिखेगा आपको। इसको डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें और खुश हो जाओ, क्योंकि आपको और कुछ भी नहीं लेते, आप सब्सक्रिप्शन नहीं लेते, कोई बात नहीं, लेकिन आपको लगता है कि नहीं टेस्ट पेपर तो देना ही है, तो वहाँ पर आपको सभी मुफ्त में जल्दी समय में मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं भैया, बात कर रहे थे हम कि किसमें यादी संधि नहीं है। चलो सब अच्छे पढ़ते हैं, बहुत सारे लोगों ने अच्छे जवाब दिए हैं, इसका मतलब आप अच्छी तैयारी कर रहे हो, अच्छी तैयारी आपकी हो रही है, चल भी रही है, कुछ कमी है तो हम लोग लेके चल ही रहे हैं। चलो मिल गया जवाब सभी को, <clears throat> बहुत बढ़िया। आपको याद होगा हम पढ़े भी थे, स्व प्लस ई रहा, अ और ई है। अच्छा एक चीज़ बताइए, स्व प्लस ई में तो अ और ई है ना, गुण संधि होनी चाहिए था, यहाँ पर आपने वृद्धि संधि कैसे कर दी, कुछ याद आएगा आपको? क्लास में हम चर्चा कर रहे थे कि स्व शब्द के बाद इर और इरिण का कोई रूप दिखाई दे तो वहां पर गुण संधि प्राप्त होने पर भी हम क्या करते हैं, वृद्धि संधि प्राप्त कर देते हैं। स्वादि रे ऋण हो एक सूत्र है जो कहता है कि स्व शब्द के बाद इर और इरिन का रूप हो तो वहां पर आप गुण संधि मत करिएगा, वृद्धि संधि ही करिएगा। ये गुण संधि का अपवाद है, बदतमीज वृद्धि संधि है, जबरदस्ती हो जाती है। तो इसमें यादि संधि नहीं है, वृद्धि संधि है। और मैं आपसे यही पूछना चाह रहा था कि किसमें यादि संधि नहीं है, इसका मतलब बाकी तीनों उदाहरणों में अयादि संधि है। आइए चेक कर लेते हैं। आगे जे है, पीछे अ, जे में दोस्तों मिला हुआ है ए, ए के स्थान पर होता है अय, तो जे का बन गया जय। इसी प्रकार क्षे का बनेगा क्षय, और उसी प्रकार पो से होता है ओ के स्थान पर औ, तो पा, प में ओ के स्थान पर अ आएगा तो बन गया पौ, और आगे मिलाते जाइए। जय में अह मिलाओगे तो जय बनेगा, क्षय में अ मिलाओगे तो क्षय बनेगा, और पौ की जगह जो पौ है उसमें इत्र मिला दीजिए साहब, क्या बन जाएगा? पवित्र बन जाएगा। तो बाकी सभी उदाहरणों में यादि संधि है, लेकिन स्व प्लस ईरह में वास्तव में, और विशेष भी है देखो, इसलिए मैंने इसको यहाँ लिखा है, इसमें आपकी अयादि संधि तो है जो नहीं है, लेकिन जो सामान्य आपको दिख रही है ए और ई, इन दोनों में गुण होना चाहिए, वो गुण संधि भी नहीं है, बल्कि कौन सी संधि हो जाती है? वृद्धि संधि हो जाती है। यदि आप व्याकरण प्रेमी हैं और आपका मन कर रहा हो कि काश सर आप सूत्र यहाँ लिख देते तो हमारे नयन जो है धन्य हो जाते, तो स्वादी रेरिणो हो, स्वादी रेरिणो कहते हैं स्वात इर इरिणो हो, कि स्व के बाद में इर और इरिन का रूप हो तो वहां पर गुण संधि को बाध करके हम जो है वृद्धि संधि का कार्यक्रम करते हैं। ठीक है भैया, चलिए साहब <clears throat> अगला प्रश्न मैं लेकर आता हूं, लेकिन आप लोग मेरी बात को गंभीरता से लें और इस वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पर आप शेयर करें, अपना स्टेटस लगाएं, अपनी फेसबुक आईडी पर शेयर करके मुझे टैग करें, मुझे अपने आप लग जाएगा कि आप लोग वास्तव में इन वीडियोस को या इन वीडियो के लिंक को शेयर करते हैं, है ना। वरना तो लगेगा कि गुरुजी बोलते रहते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। नहीं करेंगे हम, एप्लीकेशन भी डाउनलोड नहीं करेंगे हम, चाहे कुछ भी कर लो आप हमारा, चाहे कितना आप हमारे लिए समय निकाल लो, कितनी आप हमारे लिए मेहनत कर लो, खाओ पियो मत करो, सो मत गुरुजी, कुछ भी मत करो, पर फिर भी हम शेयर नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे, क्या कर लोगे आप हमारा, <laughs> है कि नहीं। चलो भैया <clears throat> एक और गजब का उदाहरण आपको याद आ रहा होगा, बहुत प्यारा प्रश्न है, जो भाई जवाब देगा समझ लो REET की परीक्षा पास होगी हमारी। प्रश्न है आपका, कुत्र नास्ति, कहाँ नहीं है अयादि संधि, अयादि संधि, अयादि संधि किसमें नहीं है, और जिसमें नहीं है वो भी कमाल का उदाहरण है, और मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इसको डाला भी था। मुने प्लस ए मुनये, क्या यहाँ अयादि नहीं है? अक्ष प्लस उहिनी अक्षौहिणी, क्या ये अयादि नहीं है? नई प्लस अकह नायकः, क्या यहाँ अयादि संधि नहीं है? गई प्लस अक मानो प्लस अह मानवः, क्या यहाँ अयादि संधि नहीं है? कौन सा ऐसा उदाहरण है जिसमें अयादि संधि का प्रयोग नहीं करके कोई और संधि का प्रयोग किया गया है? जल्दी से बाहर फेंक डालिएगा वरना गड़बड़ कर देगा। बताइए साहब, <clears throat> कमेंट्स करके बताओ जल्दी से, सारे के सारे कमेंट्स आने चाहिए आप सब लोगों के, अधिक से अधिक संख्या में आप लोग देख रहे हो, जवाब दे रहे होंगे, मन भी करता है ना आपका जवाब दे। यहाँ जवाब दोगे तो परीक्षा में जवाब देने लायक बनोगे, यहाँ चुपचाप टमक टमक देखते रहोगे तो दिक्कत हो जाएगी। <clears throat> चलिए सब लोग सही जगह जा रहे हैं, मतलब पढ़ते तो हैं मेरी बातों का, समझ तो रहे हैं। कौन सा उदाहरण है इसमें जिसमें अयादि संधि नहीं है? अक्ष प्लस उहिनी, अक्षौहिणी जो उदाहरण है, क्योंकि अयादि संधि का नियम है शब्द के बीच में अय अव आय आव जरूर दिखाई देते हैं, ठीक है।
चर्चा करें हम अक्षौहिणी में आखिर संधि कौन सी है फिर? ये देखिए अक्ष में क्या है, अ, ओहिनी में दीर्घ उ, और वैसे अ और उ मिलकर के तो वास्तव में गुण संधि होती है ना, बोला तो गुण भी नहीं है। तो आपको याद होना चाहिए कि वास्तव में यहाँ संधि का नाम क्या है, वृद्धि संधि। क्यों है? क्योंकि गुण संधि का अपवाद है। नियम भी मैंने आपको पढ़ाया था कि अक्ष शब्द के बाद ओहिनी शब्द यदि पर में हो तो वहां पर गुण संधि के स्थान पर क्या होता है, वृद्धि संधि होती है। एक नियम है अक्षात उहिन्याम उपसंख्यानम, अक्षात उहिन्याम मुपसंख्यानम। अक्ष शब्द के बाद उहिनी शब्द का प्रयोग किया गया हो तो वहां पर भी वृद्धि संधि का आख्यान या उपाख्यान करना चाहिए, मतलब कहना चाहिए। तो अक्ष शब्द आगे हैं, ओहिनी शब्द पीछे हैं। यहाँ गुण प्राप्त होने पर भी आपको वृद्धि संधि करनी है। अ और उ में वृद्धि करोगे तो ओ तो वृद्धि हो नहीं सकती, इसलिए औ वृद्धि हमारे पास ऑप्शन है, इससे मिलता जुलता औ कर देते हैं। आपको याद होगा जब मैं आपको इसके बारे में चर्चा कर रहा था वृद्धि संधि के प्रसंग में, तो मैंने आपसे कहा था कि विच्छेद करते समय उहिनी में न रहेगा न से नल, लेकिन जैसे ही आप इसको जोड़ोगे तो इससे अक्षय में जो आपको मूर्धन्य शकार है उसके कारण अब जुड़ने पर क्ष के बाद में जो न है उसको न हो जाता है, जिसे र के बाद न को न होता है, वैसे ही मूर्धन्य शकार के बाद भी न को न हो जाता है। अब आपको न को न करने का कार्यक्रम मिल गया, इसलिए आप इसको णत्व संधि करके अक्षौहिणी शब्द बना लेते हैं। तो ठीक है भैया, अक्ष प्लस उहिनी में वृद्धि संधि है, गुण संधि प्राप्त है लेकिन गुण संधि होती नहीं है, अपवाद है उसका अक्षाद उहिन्याम उपसंख्यानम। बाकी के उदाहरणों को भी जरा एक नज़र देख लीजिएगा, उत्तर तो आपका मिल ही गया, इसमें नहीं है यादि संधि। अब मुने में ए है तो ने में आपको एक ही अक्षर से काम है, ने है तो ने की जगह क्या हो जाएगा, नय, और नय में बताओ ए मिलेगा तो क्या बन गया, मुने। ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि मुनि शब्द और हरि शब्द से चतुर्थी जो एक वचन के रूप आप चलाते हो, जैसे मुनि से मुनिये बना तो हरि से क्या बनता है, हरे, समझ रहे हो क्या? <clears throat> तो इस प्रकार वहाँ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोनों ही तरह से आप इसको याद रखिएगा, अच्छा लगेगा आपको। <clears throat> नाई प्लस अकह, नाई में क्या है, आई है, आई के स्थान पर आय होता है, अक मिला तो आपका शब्द क्या बन गया, नाय कहा। मानो अ में मान जो शब्द है उसमें ओ मिला हुआ है, ओ के स्थान पर अ औ हो गया, अब वह हलंत रहेगा, उसमें अ मिलते ही शब्द क्या बन गया आपका, मानव। इसी प्रकार से अनेक शब्द ऐसे हैं जैसे नायक, धायक, गायक ऐसे। हालांकि कुछ शब्दों में परंपरा से आपके संधि कार्य प्राप्त नहीं होते हैं, लेकिन नायिक का जो उदाहरण है वो आपका अयादि संधि का बहुत अच्छा उदाहरण है। ठीक है भैया, <clears throat> बात समझ में आ रही है? ईमानदारी से कहो, क्या ये प्रश्नों की तारतम्य तो आपको पसंद आई कि नहीं आई? एक एक संधि को देखो तरीके से लेते हुए चल रहे हैं, कोई महत्वपूर्ण उदाहरण भी हम नहीं छोड़ रहे हैं। अब ये अगला जो प्रश्न है वो सीधा आपके लिए दस लाख का सवाल है। यहाँ लापरवाही बिल्कुल बर्दाश्त नहीं पड़ेगी क्योंकि दस लाख रुपए का सीधा नुकसान होगा।
इसलिए जल्द ज़्यादा से ज़्यादा, अधिक से अधिक जो है आप लोग कमेंट्स करके मुझे जवाब देंगे। सबके जवाब आने पर ही मैं अगला प्रश्न आपके सामने रखूंगा। ये देखिए 10 लाख का जो प्रश्न है वो आपकी नज़रों के सामने आने ही वाला है। इससे पहले आप इस वीडियो को लाइक नहीं करें अभी तो लाइक करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। शेयर करने के लिए जगह मैं आपको बता देता हूँ, आप फेसबुक पर जाकर इसको शेयर कर सकते हैं, आपका कोई पेज हो वहाँ शेयर कर सकते हैं, कोई टेलीग्राम आपका चैनल हो या आप टेलीग्राम जुड़े हैं तो वहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हैं। अपने व्हाट्सअप स्टेटस में आप इसको लगाइएगा, फेसबुक आदि पर भी शेयर करिएगा, व्हाट्सअप ग्रुप में भी शेयर करिएगा। आगे चलते हैं, आपके सामने सीधा 10 लाख का ये रहा सवाल। कस्मिन पदे अयादि संधि नास्ति, किस पद में अयादि संधि नहीं है? यहाँ पर भी वैसा ही प्रश्न है। मैं चाहता हूँ कि आप अयादि संधि के महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ लें, सीख लें, और जो अलग उदाहरण आपको मिलेगा वो भी आपके काम का ही मिलेगा, इसलिए उसको भी जरा प्यार भरी नज़रों से ही देखिएगा, ये मत देखिएगा पता नहीं कहाँ से आ गया ये। दोस्तों है आपके सामने द्वौ प्लस अपि द्वावपि, <clears throat> आगे क्या लिखा है? दो अपि द्वापि, रई औ रायौ, यदि अपि यद्यपि, मतई आसा मत्यायासा। बताइए साहब, कौन सा ऐसा उदाहरण है जिसमें अयादि संधि का प्रयोग नहीं किया गया है, किसी और संधि का प्रयोग किया गया है? जल्दी बताओ भैया, जल्दी बताओ, फटाक से बताओ, फटाफट बताओ, टक टक बताओ, फटाफट बताओ, जल्दी बताओ, बताओ बताओ बताओ, शीघ्रम स्वस्थ पंथानम। <clears throat> मिल गया सभी को? बहुत बढ़िया। यदि प्लस जो अपी है उसको हम जोड़ने पर जो यद्यपि बनाते हैं तो यहाँ पर ई है, ई के बाद में असमान स्वर है, ई के स्थान पर क्या हो गया? यह हो गया, तो यद, यद के बाद में य, य में मिला अ, और आपका शब्द क्या बना? यद्यपि। यदि आपको इसमें पूछ लेता कि बताइए इसमें कौन सी संधि का कार्य हुआ है, तो आप सबको पता है कि इसमें जिस संधि का कार्य हुआ है उस संधि का नाम क्या है? जन संधि। <clears throat> हो गया भैया, यदि प्लस अपि यद्यपि, इसका मतलब बाकी जितने भी उदाहरण हैं उन सब में क्या है? अयादि संधि है। आइए जरा चर्चा हम कर लेते हैं। द्वौ है, ये बड़ा अजीब लगा होगा आपको, कितना आसान है। देखिए दुआ में ये हुआ, ये तो मैंने लेना ही लेना है, इसमें औ स्वर मिला हुआ है, औ की जगह आदेश क्या होता है? आओ, तो ये मैंने दुआ में आओ मिला दिया, द्वाओ, और आगे अपी है तो इसलिए क्या बन गया? द्वाव अपी। रई प्लस औ, बहुत अच्छा उदाहरण है, शब्द है रई, आवाज करना, प्रकाश का पर्याय है, तो रई, रई में आई है तो रह मिचा, आई निकाल लिया, आई के स्थान पर आय होता है, फिर उसमें औ मिलाओगे तो वापस क्या बन जाएगा? राय। मत्य आशा, बहुत अच्छा उदाहरण है। मैं से मुझे मतलब नहीं है, त से मुझे मतलब नहीं है, यह से भी मुझे मतलब नहीं है, मुझे तो यह में जो आई मिला हुआ है उससे मतलब है, और आई के स्थान पर सुना है मैंने आय होता है, तो मत्य में आय मिलाते ही मत्याय बन गया, आगे आशा शब्द मिलाऊंगा तो आ, और उसके बाद में शाह, तो आपका शब्द क्या बन गया? मत्यायासा। समझ में आ रही बात? तो यहाँ पर भी अयादि संधि है, तो द्वौ प्लस अपि द्वावपि बनेगा, रई प्लस औ रायौ बनेगा, मत्य प्लस आशा मत्यायासा बनेगा, यदि प्लस अपि यद्यपि बनेगा, लेकिन इसमें अयादि संधि नहीं है, इसमें यड़ संधि का कार्य है।
इससे पहले आपने एक उदाहरण पढ़ा होगा, आपको याद आ रहा होगा। इससे पहले भी मैंने आपको एक शब्द दिया था मत्यासा, मैंने इतना ही लिखा था केवल, और आपको याद होगा इसका संधि विच्छेद कैसे होगा, मति प्लस आशा, है ना, मति प्लस आशा, ती की जगह ये हुआ त्य आशा त्यासा, तो मत्यासा। लेकिन अभी जो शब्द मेरे पास आया है उसमें आपने देखा होगा क्या लिखा है, मत्याई आशा। मति के लिए क्या करना, आशा करना। अब यहाँ पर जब आप इसको जोड़ोगे तो आई के स्थान पर तो आय आदेश होगा, इसलिए आपका जो शब्द बना है वो क्या बना था, मत्याय, और फिर आशा जोड़ते मत्यायासा। तो डबल या आए तो यादि संधि है, सिंगल आए तो यण संधि है। दोनों अच्छे उदाहरण हैं, परीक्षा में गलत ना हो इस बात का विशेष आपको ध्यान रखना है। दस लाख रुपए का सवाल था, लूटने वाले लूट गए, और जो कहते कि नहीं साहब हम तो बिल्कुल ही कमेंट्स नहीं करते, हम तो बताने में विश्वास भी नहीं करते, और आप हमें कितना ही कह लो हम तो नहीं बताएंगे तो नहीं बताएंगे, आप हमारा क्या कर लोगे। आगे बढ़ो भैया, इस बार का सवाल सीधा बीस लाख के लिए जाएगा। वीडियो को अभी तक आपने शेयर नहीं किया है तो एक बार इसको वापस शेयर करें, वीडियो को लाइक भी करें, जितने लोग देख रहे हैं उन सब के लाइक यहाँ आने चाहिए, वरना लगेगा कि यार साहब मास्टर जी पढ़ा नहीं रहे, अच्छा बता नहीं रहे हमको। शानदार क्वेश्चन है, आपको नहीं मिलेगा हिंदुस्तान में जाकर कहीं भी चले जाना आप, ठीक है। <clears throat> अगला देखो उनतीस के बाद में तीसवां प्रश्न आपके सामने, गजब का प्रश्न है, जोरदार प्रश्न है, भयंकर प्रश्न है। गो प्लस यम बराबर होता है गव्यम, नव प्लस यम बराबर होता है नाव्यम, स्रो प्लस यम बराबर होता है श्रव्यम। ये जितने भी पद आप देख रहे हैं इन सभी पदेशु पदों में किम संधि कर्म अभवत, कौन सा संधि का कर्म हुआ या कार्य हुआ है ये बता दीजिए साहब। गो प्लस यम गव्यम, नव प्लस यम नाव्यम, स्रो प्लस यम श्रव्यम। ये जो भी उदाहरण आपके सामने लिखे हैं इन सब में कौन सी संधि का कार्य हुआ है? यण संधि हुई है, गुण संधि हो गई, अयादि संधि, वृद्धि संधि, या फिर कुछ और ही बला हो गई। बहुत प्यारा सवाल है। ये जो उदाहरण है वो उससे भी प्यारे हैं, और यदि मान लीजिए कि ये आपकी परीक्षा में आ गए तो फिर आपके तो वारे न्यारे हैं। जल्दी से बता दो भैया, यण के हैं, गुण के हैं, अयादि के, वृद्धि संधि के हैं। मिल गया सभी को उत्तर, समझ में आ गया होगा, बहुत बढ़िया। उत्तर क्या है आपका? अयादि संधि। यहाँ जितने भी उदाहरण आपको देख रहे हैं, गव्यम, नाव्यम, श्राव्यम, इन सभी में अयादि संधि है आपकी। बोला गुरुजी ऐसा कैसा हो सकता है? माना कि आगे ओ है, औ है और आगे ओ है, लेकिन बाद में तो स्वर पर में होना चाहिए ना। ऐसे तो आपकी कैसे अयादि संधि हो जाएगी? नियम तो एच ओ अया वया है, ऐसा हमने पढ़ा है कि ए ओ आई औ के स्थान पर क्रमशः अय अब आय आव आदेश हो जाते हैं, बशर्ते आगे कोई स्वर विद्यमान होना चाहिए। बोले गुरुजी यह तो स्वर नहीं है, व्यंजन है, यहाँ पर व्यंजन है, यहाँ पर व्यंजन है। तो इसी चर्चा का, इस शंका का समाधान हम ऐसे देंगे कि भैया हमारे पास में एक वार्तिक है जिसका नाम आपने पढ़ा होगा वानतोई प्रत्यय। नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, ये देखिए मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, परीक्षा में आपके यहाँ सूत्र विशेष पूछते नहीं है, बस ये तो हम ज्ञान झाड़ने के लिए, ज्ञान की नदी बहाने के लिए आप लोगों के सामने रख देते हैं। होता क्या है यहाँ वास्तव में वो सुनिएगा बात कि गो प्लस यम गव्यम में, नव प्लस नाव्यम में और श्रो प्लस यम श्रव्यम में ये कैसे काम हुआ। वो जो नियम है ये कहता है कि आगे मान लीजिए साहब कोई भी आपको क्या मिल गया हो, ओ मिल गया हो, और उसके बाद में यदि कोई ऐसा यह मिल जाए जो किसका हो, प्रत्यय का हो, यानी बाद में प्लस के चिन्ह के बाद में दूसरा जो अक्षर होगा वो कोई यकारादि प्रत्यय जो प्रारंभ होता है उनका रूप होना चाहिए। यानी यह से प्रत्यय कोई स्टार्ट हो रहा हो तो उस प्रत्यय का आगे रहने पर आगे जो ओ रहेगा उसके स्थान पर भी आप अव आदेश और विशेषकर जो दूसरा आपका होता है औ, उसके स्थान पर आव आदेश कर सकते हैं। तो ये जो कार्यक्रम होता है इसमें यदि आपकी व्यंजन संधि भी परमे हो तो भी आप संधि में अयादि संधि का कार्य कर सकते हैं, बशर्ते ये दो ही स्वरों के लिए लागू होगा, क्योंकि अयादि संधि चार स्वरों में होती है, ए ओ में भी होता है, आई ओ में भी होती है। लेकिन यहाँ जो ये जो आपकी कल्पना की गई, परिकल्पना की गई, व्यवस्था की गई है, उसका सीधा अर्थ है कि स्वर संधि दोनों तरफ स्वर मांगती है, लेकिन और एच ओ अवयव जो सूत्र है वो भी आपका कहता है कि स्वर ही परमेय होना चाहिए, लेकिन हमको ये शब्द बनाने हैं। आप लोगों ने पंचगव्यम का नाम सुना होगा, तो ये तो हमको चाहिए ही चाहिए। तो फिर बोला क्या किया जाए, तो उन्होंने एक नया नियम बना दिया वान्तोई प्रत्यय, कि भैया यह से प्रारंभ होने वाला कोई प्रत्यय प्लस के बाद में हो और तो आगे और औ के स्थान पर क्रमशः अ और आव आदेश हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप जो देख रहे हो ना यम, ये वास्तव में क्या है, प्रत्ययों के नाम है। जैसे यत प्रत्यय में यह बसता है और यत के बाद में जो है इसके यम हो जाता है। इसी प्रकार यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे, यहाँ पर भी आप देख रहे होंगे, तो ये कहीं ना कहीं प्रत्ययों के रूप है। तो ये यम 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 है, ये जो ये है ना, ये सभी प्रत्ययों में से आपका बसता बचा हुआ रूप होता है। तो यकार आदि प्रत्यय पर में हुआ, यानी प्रत्यय का ये हुआ, तो आप ओ के स्थान पर औ कर लीजिए, तो गो की जगह गाउ, यम गव्यम, नाव की जगह आओ करोगे तो नाव से नाव, नाव से नाव्यम, स्रो से करोगे तो ओ के स्थान पर औ स्रव, और यम करोगे तो श्रव्यम। इस प्रकार से आपके तीनों ही उदाहरणों में अयादि संधि का कार्य पूरा होता है। समझता हूं कि इस चर्चा को प्राप्त करके सुन करके आपको परमानंद की अनुभूति हुई होगी। अब आपको परमानंद की अनुभूति हुई है तो इसी बात पर एक लाइक और जल्दी से वीडियो को शेयर आप कर दीजिएगा। आगे बढ़े, आप चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न संख्या इकतीसवां सीधा आपके लिए आज पचास लाख का बढ़ रहा है। धीरे धीरे प्रश्नों की कीमत बढ़ती जा रही है, अवसर भी आपके लिए बढ़ते जा रहे हैं। ये रहा प्रश्न आपके सामने। अब दोस्तों हम एक नई संधि में प्रस्थान कर गए हैं, प्रवेश कर गए हैं। पूर्वरूप संधि कस्य अपवादः अस्ति। आपने अब तक पांच मुख्य संधियों का अभ्यास कर लिया है। हम सबसे पहले चर्चा को स्टार्ट कर रहे थे दीर्घ से। दीर्घ के बाद हम लेकर आए हैं गुण, गुण के बाद हम लेकर आए हैं वृद्धि, वृद्धि के बाद हम ले गए थे यण, और यण के बाद हमने पढ़ी थी अयादि। ये पांच संधियां हिंदी के समकक्ष ही समान ही होती हैं। कोई आमूलचूल थोड़े बहुत परिवर्तन होते हैं जिनका निर्देश हम आप लोगों को सिखाते समय बता ही देते हैं। अब इसके बाद में भी हमारे संस्कृत व्याकरण में दो विशेष संधियां आप देखेंगे, जिसमें एक का नाम होता है पूर्व रूप और एक का नाम होता है भैया पररूप।
ठीक है, और उसके बाद में आगम जो संधि है उसका तो परिवार है ही है। अब देखिए पूर्व रूप का मतलब होता है जब हम संधि कार्य करते हैं तो एक वर्ण पूर्व का वर्ण होता है और एक आपका वर्ण जो होता है वो परवर्ण होता है। इस प्रकार से जब आप संधि कार्य करते हो तो ये व्यवस्थाएं होती हैं। अब परवर्ण जब पूर्व के समान हो जाए, पर अपना अस्तित्व खो दे और पूर्व वर्ण में ही जाकर के मिल जाए, तो कौन सा रूप रहा? पूर्व का रूप रहा ना, तो बाद का मरे पहले का बचे तो वो पूर्व रूप है। कभी कभी क्या होता है कि पहले वाला स्वर जो होता है वो बाद वाले स्वर के समान ही हो जाता है, दोनों के स्थान पर बाद वाला ही रह जाता है। बाद वाले को संस्कृत व्याकरण में संधि की भाषा में हम पर कहते हैं। समास के प्रसंग में बाद वाले शब्द को हम उत्तर शब्द कहते हैं, उत्तर पद कहते हैं। <clears throat> तो जब पहले वाला बाद वाले के समान हो तो पर का रूप होता है और बाद वाला जब पूर्व के समान हो तो वहाँ पूर्व रूप होता है। ऐसी दो संधियां हैं, उनकी चर्चा हम यहाँ करेंगे। थोड़ी सी बात मैं और बता देता हूँ आपको कि यहाँ पूर्व और पर में आपके जो लड़ाई झगड़े चलते हैं वो आपके इसी रूप में होते हैं। इन दोनों स्वरों का जो संघर्ष है वो किसके साथ चलेगा? ए के साथ। ए, ए की फाइटिंग होगी। आप सबको पता है कि बलवान जीतता है और दुर्बल हार जाता है। ये ए है, ये दो मात्रा वाला ए है, तो ये जीत जाएगा तो ये ए और ए की लड़ाई में ए बचेगा। पूर्व में है इसलिए पूर्व का रूप संधि कहलाएगी। ओ और ए है, इसमें फाइटिंग होगी तो ओ रहेगा, ए मर जाएगा, तो बताइए पूर्व का रूप रहा। अब आप सोच रहे होंगे सर यहाँ पूर्व कहाँ से आ गया, इसमें तो हमने कोई और ही संधि पढ़ी है। तो दोस्तों ए ओ के बाद में कोई भी समान या समान स्वर हो तो आपने एक संधि पढ़ी होगी, उसका नाम बताओ, और उसी संधि में से जब पद के अंत में ए ओ मिल जाता है और बाद में ह्रस्व अ मिल जाता है तो उसी संधि में से थोड़ा सा भाग इस संधि को दे देते हैं। किसको? पूर्व रूप संधि को। याद है आपको, ए के बाद ए हो और ओ के बाद ए हो, तो वास्तव में संधि ओरिजिनल पांचों में से कौन सी प्राप्त थी आपको? बहुत बढ़िया, अयादि संधि प्राप्त थी। ए के स्थान पर अ होता है और ओ के स्थान पर अ होता है, लेकिन नियम बना दिया कि नहीं, पद के अंत में ए और ओ हो, यानी किसी शब्द के अंत में संस्कृत का कोई शब्द हो, ग्रामे हो, भानो हो, ऐसे शब्द हो और उसके बाद में रस्व अ हो, तो आगे ए है तो ए रहेगा, आगे ओ है तो ओ रहेगा, और बाद वाले ए का हत्या हो जाती है, हत्या हो जाती है, और ए के स्थान पर एक चिन्ह रख दिया जाता है इस प्रकार का, जिसको हम अवग्रह का चिन्ह कहते हैं। इसका उच्चारण करते समय कभी भी आवाज़ नहीं आती है, केवल ये अपनी उपस्थिति दर्ज कराता है कि मैं किसी ज़माने में यह हुआ करता था, पर मैं बहुत उद्दंडी आदमी था, मैं REET की तैयारी नहीं करता था, मैं कोई शिक्षक भर्ती की तैयारी नहीं करता था, मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और आज मैं गुमनाम गलियों में डोलता रहता हूँ। काश मैं रामकुमार जी के संस्कृत सरस्वती चैनल के लिंक को यहाँ वहाँ फैलाता रहता, गुरुजी खुश रहते और सदा हमको पढ़ाते रहते और मेरी संस्कृत में बढ़िया नंबर आते और आज मैं पास हो जाता। अरे भैया शेयर कर लो अभी भी दादा, ठीक है, आगे आ जाओ, बात करते हैं हम। <clears throat> इसके आगे की जो चर्चा है वो हम बढ़ा रहे हैं।
तो अब देखो मैं यहाँ जो प्रश्न आपसे करना चाह रहा था, आप लोगों ने जवाब देने का प्रयास भी किया कि पूर्व रूप जो संधि होती है ना वास्तव में, वो एक संधि का हक मारती है, बंटवारा करती है। मान लो एक संधि है जिसके पास में बहुत सारा परिवार है, बहुत सारा धन है, उसमें से कुछ कंडीशंस के आधार पर पूर्व रूप संधि मांग लेती है। आगे मैं सूत्र की सहायता से अर्थ भी बताऊंगा आपको। तो ए और ओ के बाद में ए मिलेगा। अब ए और ओ कहाँ मिलता है? किसी भी शब्द के अंत में, पदांत में, और ए केवल कौन सा होना चाहिए? ह्रस्व। तो कहा कि अयादि तू तो इतना घूमती फिरती है, तेरे पास तो दुनिया भर के शब्द हैं, मस्त रहे, इतना सा मुझे दे दे। तो जब भी किसी शब्द के अंत में ए मिलेगा, जैसे ग्रामे, वने, ते, और जब कभी शब्द के अंत में ओ मिलेगा, जैसे रामो, भानो, है ना, और उसके बाद में ह्रस्व है, दीर्घ भी नहीं चलेगा, तब आपका वहां पर ए और एम ए रहेगा, ओ और एम ए ओ रहेगा, पूर्व का रूप रहता है, इसलिए उसको पूर्व संधि कह देते हैं। तो किस संधि को रोक करके काम हुआ? अयादि संधि को रोक करके काम हुआ। इसलिए इस प्रकार का कोई प्रश्न आपसे करे कि बताओ पूर्व रूप जो संधि है वो कौन सी संधि का बाध करती है, किसको रोकती है, आपको कहना अयादि संधि का बाध करती है, क्योंकि वास्तव में ए और ओ के बाद में स्वर ह्रस्व जो ए होता हो तो पहले हकीकत में अयादि संधि का ही प्रसंग है, लेकिन अयादि संधि को रोक देगी, पूर्व रूप कह देगी किसी पद के अंत में ए और ओ और बाद में ह्रस्व हो तो इतना सा मुझे दे दे यार, क्या फर्क पड़ता है। बोले ले जा, जा जा के कहाँ मिन्नत फरियाद करोगे, लो हमने तुम्हें पूर्व रूप संधि दी, क्या याद करोगे। दे दी अयादि संधि ने, बड़ी दिल वाली है। अब पूर्व रूप संधि अयादि संधि का हक मारती है, यानी अयादि संधि को रोकती है, उसका बाध करती है, उसका निषेध करती है। वैसे ही दोस्तों आगे आप पढ़ेंगे जो पररूप संधि का प्रसंग होता है वो भी वास्तव में एक संधि के ही हक को लेता है, हिस्से को लेता है, और वो संधि आपकी एकदम उलट पुलट हो जाएगी, वो ए आगे आ जाएगा, ए ओ पीछे चले जाएगा, तो वृद्धि का कार्य होना चाहिए, और वृद्धि को रोक करके पररूप का कार्य होता है। किन्हीं प्रसंगों में वो चर्चा हम आगे करने वाले हैं। मिल गया आपको उत्तर। इसका जो है पूर्व संधि किसका अपवाद है, तो इसका उत्तर आपका अयादि संधि का अपवाद है। अगला प्रश्न बहुत ही खतरनाक है, धांसू है, अब हम करोड़ों में चलते हैं। अगला प्रश्न सीधा एक करोड़ के लिए है, जल्दी से कमेंट्स करेंगे और धड़ाधड़ कमेंट्स की बरसात कर देंगे। इतने कमेंट्स हो जाएंगे मोबाइल हैंग हो जाए मेरा, ठीक है भैया। तो जल्दी से अगले प्रश्न के तैयार रहिएगा उत्तर देने के लिए। इकतीस के बाद में ये रहा आपके सामने बत्तीसवां प्रश्न, पदम अस्ति। मैंने आपको अभी भी बोला था कि साहब ये ए और ओ यदि किसी पद के अंत में हो, क्या हो, पद के अंत में, तो जो पद के अंत में होता है उसी को हम पदांत कहते हैं। गांव के अंत में जो होता है उसको ग्रामांत कहते हैं। सीमा के जो अंत में हो, जहां सीमा समाप्त हो रही हो वहां जो होता है उसको सीमांत कहते हैं। वैसे ही जो पद यानी हमारा जो हम सामान्य क्या बोलते हैं, हिंदी का एक शब्द होता है और उस शब्द को कुछ लगा के जैसे राम से राम है, रामो रामा ऐसे बना देते हैं, तो वो शब्द के रूप कहलाते हैं। पठ आपका एक धातु है, धातु से आप लगा देते हैं कुछ प्रत्यय आदि तीप तस्जी, और वो धातु के अपने अपने अलग अलग रूप चले जाते हैं तीनों वचनों में, तीनों पुरुषों में। जैसे राम पढ़ती पढ़ता पठंती, पठसी पठता पठत, पठामी पठावह पठामः।
तो उनसे संबंधित एक प्रश्न है कि पद होता क्या है? तो मेरी भाषा में, बिल्कुल सीधी भाषा में आपको मैं समझा रहा हूँ कि सामान्य जैसे हिंदी में वो शब्द होते हैं, वो संस्कृत में भी जो मूलतः हिंदी के समान ओरिजिनल प्योर जो होता है वो आपका शब्द कहलाता है। उसी प्रकार से हिंदी में जैसे क्रिया का प्रयोग आप करते हो करते हो ना, और उस क्रिया को हम संस्कृत में क्या कह देते हैं, धातु कह देते हैं। जैसे हंसना, हर्ष, जाना, गम, पढ़ना, पठ, लिखना, लिख, इस प्रकार से। अब दोस्तों होता क्या है कि जब संस्कृत में हम किसी शब्द का या क्रिया का प्रयोग करते हैं, क्रियापद का प्रयोग करते हैं, मूल धातु का प्रयोग करते हैं, तो उसके आगे हमें कुछ जोड़ना पड़ता है। यदि वो शब्द है तो वहाँ सु, औजस, अम और सस ऐसे प्रत्यय जुड़ जाते हैं, और ये वो जो क्रियापद है तो वहाँ तिप तस जी, शिप तस थ, मिप बस मस ऐसे जुड़ जाते हैं। बोला शब्द के आगे जब सुप लगता है तो वो एक नया नाम ले देता है, उसके कई प्रकार के अलग अलग रूप चलते हैं जिन्हें हम शब्द रूप कहते हैं, और वही शब्द रूप शब्द में सु, औजस आदि प्रत्यय जोड़ने पर जो भी शब्द तैयार होता है उसी को हम क्या कहते हैं, पद कहते हैं। यदि आप क्रिया की बात कर रहे हैं तो क्रियापद का भी विशेष आप ध्यान रखिएगा कि जैसे मूल धातु है और धातु के साथ में तिप तस्जी आदि आप जोड़ रहे हैं तो धातु के आगे जब ये जोड़ेंगे तो पठती पढ़ता पठंती जैसे कई शब्द आपके धातु रूप बनेंगे, और वो जो धातुओं के रूप होते हैं वही आपके क्या कहलाते हैं संस्कृत में, पद कहलाते हैं। विशेष याद रखना इसको आप, ठीक है भैया। कि बताइए साहब पद क्या होता है? तो पद वास्तव में किसी धातु है तो धातु का रूप होता है, जिसमें तिप तस्जी जिनको तिंग प्रत्यय हम कहते हैं, और शब्द है तो शब्द में सु औजस आदि प्रत्यय लगते हैं तो शब्द रूप कहलाता है। इस प्रकार से याद रखिएगा, पद जो होता है किसी भी शब्द का रूप संस्कृत वाला, जैसे रामाणाम क्या है, पद है, क्योंकि ये संस्कृत में राम शब्द से षष्ठी बहुवचन में बनता है। फलानी क्या है, बोले पद है, क्योंकि ये आपके प्रथम और द्वितीय में बनते हैं। अब देखो इसके बाद में जो आपके बात है, उत्तर देखो कैसे मिलता है। धातु रूप भी होता है पद, शब्द रूप भी होता है, और लास्ट वाले ऑप्शन में आपको लिखा ए तथा ब, इसका मतलब ये दोनों ही सही है, तो द उत्तर आपका हो जाएगा। ठीक है भैया, आगे आ जाओ, थोड़ा समझा देता हूं क्योंकि इसका प्रश्न बहुत आता है परीक्षा में, कौन सा पद है कौन सा नहीं। तो पद होता है, सीधा याद रखो आप, तो कोई धातु रूप बना हुआ है तो पद है, कोई शब्द रूप संस्कृत में बना हुआ तो पद है, और मूल है तो फिर वो पद नहीं है। जैसे राम, रामाणाम, समझ रहे हो आप, श्याम और वारी। अब देखो राम का ये क्या है, राम रूप बनता है ना प्रथम एक वचन में, इसका मतलब ये धातु शब्द रूप है तो ये फिर आपका पद है। रामानाम राम शब्द से षष्ठी बहुवचन बनता है, ये भी आपका शब्द रूप है, इसका मतलब ये पद है। ये जो मैंने लिखा श्याम, अब श्याम शब्द केवल आपका संस्कृत में शब्द रूपों में कहीं नहीं आता। श्याम है श्यामो श्यामा ऐसे रूप चलते हैं, लेकिन आपने श्याम शब्द को अकेले नहीं देखा होगा। ये संस्कृत का शब्द तो है लेकिन संस्कृत का पद नहीं है, क्योंकि इसके आगे सुअवजस नहीं जुड़ा हुआ है। अब आप कहेंगे साहब इसके आगे भी नहीं जुड़ा, इसके आगे जुड़ा हुआ है दोस्तों। नपुंसक लिंग में यहाँ पर जो है <clears throat> उसका लोप हो जाता है, इसलिए दिखाई नहीं दे रहा। वारी वारिणी वारिणी, वारी वारिणी वारिणी, ऐसे नपुंसक लिंग में प्रथम और द्वितीय में इसके रूप चलते हैं, ठीक है। तो शब्द रूप और धातु रूप दोनों ही क्या होते हैं, तिंगंत और सुबंत मिलकर के पद कहलाते हैं, इसलिए उत्तर आपका क्या हो गया, ए तथा ब, क्योंकि ए भी पद है और ब भी पद है। अगला प्रश्न आपके लिए भयंकर रूप से लेकर आ रहा हूं। अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया हो, इस वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो भैया इसको लाइक करें और शेयर करना इसका जल्दी से जल्दी शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ें और हम बहुत अच्छा पढ़ सकें। बत्तीस के बाद तैंतीसवां सवाल आपकी नज़रों के सामने आने वाला है। इंतजार की घड़ियाँ समाप्त हुई, बस आप शेयर करते रहिएगा, मज़ा आ जाएगा। ये लो साहब, तैंतीसवां प्रश्न आपके सामने ये रहा। कुत्र पूर्वरूप संधि ही नास्ति, कहाँ पूर्वरूप संधि नहीं है। अब देखो इसकी चर्चा मैं थोड़ी यहाँ से विस्तार से करूंगा, लेकिन मैं पहले आपका मन चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि आप इन प्रश्नों के जवाब दें, उसके बाद ही मैं आगे बढ़ूं। कौन से में उदाहरण में पूर्वरूप संधि का कार्य नहीं हुआ? विष्णु प्लस अविष्णु में, कु प्लस अस्ति कोस्ति में, ते प्लस आगच्छन्ति ते आगच्छन्ति में, या लोके प्लस अस्मिन लोकेस्मिन। कौन सा ऐसा उदाहरण है जिसमें आपने पूर्व संधि नहीं करी है? मिल गया उत्तर आप सभी को, बहुत बढ़िया। ते प्लस आगच्छन्ति ते आगच्छन्ति। अब दोस्तों नियम क्या कहता है, मान लीजिए कोई भी संस्कृत का पद है, यानी कोई भी शब्द रूप या धातु रूप है, और उस पद के अंत में आपको ए या ओ मिल जाए, संस्कृत का शब्द रूप होना चाहिए, बस ध्यान रहे, और उसके अंत में ए और ओ हो, एक मात्रा वाला है, उसके बाद में ह्रस्व अ हो, तो ए और ए की स्थिति आ जाए तो ए रहेगा, ओ ए मर जाएगा। ओ और ए की स्थिति आ जाए तो ओ रहेगा, ए गायब हो जाएगा। मतलब ए और ए में ए बचता है, ओ और ए में ओ बचता है, लेकिन ऐसा हम सीधा समझ नहीं पाते, इसलिए मैं लिखा देता हूँ, पढ़ा देता हूँ कि भैया ए और ओ पद के अंत में हो और उसके बाद में रस ए मिल जाए तो उसको मार डालो, काट डालो, फाड़ डालो, चीर डालो, ठीक है। और जब कोई मर गया हो तो उसकी याद में हम कुछ ना कुछ बनाते हैं, इसकी याद भी रहेगी। ये देखो जैसे समस्त पद बनाओगे हल्का सा इस प्रकार का चिन्ह लगा देते हैं। प्यारे साथियों इस चिन्ह का नाम एरा गहरा नत्थु केरा नहीं है, इसे हम अवग्रह का चिन्ह कहते हैं। क्या कहते हैं? अवग्रह का चिन्ह कहते हैं, जो इस अ की जगह लग जाता है। इसलिए जब जब भी संधि कार्य पूर्व संधि में होते हैं, ये देखिए लटका हुआ ये आदि मानव इस प्रकार से आपको दिखाई दे रहा होगा, तो ये चिन्ह आपकी हेल्प करता है। इसमें यदि ए, इस चिन्ह से पहले ए और ओ हो तो निश्चित रूप से आपकी पूर्व संधि होती है, और यदि इस चिन्ह से पहले आपकी ए और आ हो तो निश्चित रूप से फिर आपकी वो दीर्घ संधि का मामला हो जाता है। तो इसे अवग्रह बोलते हैं, इसका मतलब है मरा हुआ अ। तो जब भी आपको शब्द जोड़ोगे तो वहाँ बीच में मरा हुआ अ बैठ जाएगा। अब देखो विष्णु प्लस अव, मैं बताता हूँ आपको ऐसा क्यों है। तो ओ है पीछे अ, विष्णु शब्द आप सबको पता है संबोधन के एक वचन में बनता है, तो शब्द रूप है ये। और अव जो होता है उसका मतलब होता है रक्षा करो। अब ओ के बाद में रस अ मिल गया, ओ और ए की लड़ाई होगी तो मरेगा कौन? ए, बचेगा कौन? ओ। लेकिन जो मर गया उसकी जगह हम क्या बना देंगे? चबूतरा बना देंगे। तो ये आपका पूर्व रूप संधि का उदाहरण है, क्योंकि पहले का ओ बचा, बाद का ए उसी के समान हो गया।
को प्लस अस्ति, कह का को रूप पहले बनाया जाता है विसर्ग संधि के हिसाब से, उसके बाद में आपका मूलतः शब्द प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप होता है, उसका नाम है को। आगे देखिए रस्व अ है, ओ के बाद अ है, ये पद है, क्योंकि कह का ही को बनता है तो कह का के, ये तो आपके पहली प्रथमा विभक्ति का एक वचन ही होता है। कह का रूप को भी हो दिखाई देता है कभी कभार, तो यह देखिए साहब, आगे ओ बचा, पीछे ए का मर गया हो बेचारा, इसका बना दिया चबूतरा तो कोस्ती बन गया। लोके प्लस अस्मिन, जरूरी नहीं ओ ही हो, उसके बाद में ए भी हो सकता है, तो ए देखो लोके रामे की तरह सप्तमी एक वचन में रूप बनता है। आगे है अस्मिन, तो ए और ओ के बाद रस्व अ हो तो उसको हम हत्या कर देंगे, और ए के बाद में अवग्रह का चिन्ह लगाकर लोके अस्मिन। यहाँ क्यों नहीं हुआ उसका कारण भी आप समझिए। यहाँ क्यों नहीं हुआ, क्योंकि स तौ ते, ते है शब्द है संस्कृत का, पद है, और स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग में द्विवचन में बनता है। लेकिन आगे प्रॉब्लम क्या है कि आगे आपका स्वर ह्रस्व अ नहीं है बल्कि कौन है, दीर्घ आ है, इसलिए यहाँ पर ऐसा का ऐसा मैंने रख दिया है। फिर भी यदि हम चाहेंगे नहीं संधि तो हम करें, तो यहाँ अयादि संधि के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, ते के स्थान पर तय और आगे फिर आगच्छन्ति, तो आपका शब्द बन जाएगा तयागच्छन्ति। समझ गए क्या भाई? बहुत प्यारा सवाल था ना, मजा आ गया ना आपको। अब आपको मजा आ ही गया है तो फिर क्यों ना एक बार शेयर कर दें हम दबा के, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ सकें और इस टेस्ट सीरीज का आनंद ले सकें, अमृत रसपान कर सकें। संस्कृतम जीवनम संस्कृतम अमृतम। आगे आ जाओ, <clears throat> अगला हम पढ़ रहे हैं वापस पररूप संधि ही कस्य अपवादः। देखो पूर्व रूप के हमने विशेष पढ़ लिया, क्योंकि अवग्रह का चिन्ह आता है तो पहचान हो ही जाती है, और हम सामान्य हरे और विष्णु और जो आपके उदाहरण हम दो, वो विशेष रूप से आपको ध्यान में रखने होते हैं। अब हम आगे चलते हैं एक ऐसी संधि के बारे में जिसका नाम है पररूप संधि। दोस्तों प्रश्न है पररूप संधि किसका अपवाद है? इससे पहले भी आपने पढ़ा था पूर्व रूप संधि, और पूर्व रूप वास्तव में किसके अपवाद थी? अयादि की। अब एकदम उल्टा है, पूर्व रूप का उल्टा है पररूप, तो भाई साहब अयादि संधि का उल्टा अपने आप समझिएगा क्या होगा। तो पररूप संधि किसका अपवादक है, यानी पररूप संधि में से कुछ स्थानों को कौन ले जाता है? जो नॉर्मल कोई संधि प्राप्त होती है लेकिन किन्हीं विशेष स्थानों पर पररूप संधि ही कार्य किया जाता है, ऐसा वो कौन सी संधि कार्य है जिसको आप रोक लेते हैं? बताओ भैया। अब मैं आपको बता देता हूं कि पूर्व और परवर्ण में यहाँ स्थिति क्या होती है। यहाँ उपसर्ग संबंधी ए और आ होता है, उसके बाद में वही धातु संबंधी ए और ओ होता है। इतनी सी चर्चा यदि मैं आपके सामने करूं तो आपको याद आ रहा होगा कि ए के बाद ए हो तो ऐ होता था, ए के बाद ओ हो तो भी औ होता था, या आ के बाद ओ हो तो भी औ होता था। लेकिन अब व्यवस्थाएं थोड़ी क्या हो गई हैं, बदल गई हैं। कहा कि नहीं, इस वृद्धि संधि के प्रसंग में यदि ए और आ ये किसके हों, उपसर्ग के हों, और ये ए और ओ आप जो देख रहे हो ना वो किसके हों, धातु रूप के या धातु के हों। तो ए और ओ धातु के हों और ए और आ उपसर्ग के हों, दो ही कंडीशन है, वहां भी दो ही कंडीशन थी, पद के अंत में ए और ओ हो और बाद में ह्रस्व अ हो। और यहाँ क्या कह रहा है कि ए और आ किसका हो, उपसर्ग का हो, ए और ओ जो है वो आपका किसका हो, सामान्य कोई धातु का हो, क्रिया हो, तो भाई साहब याद रखिएगा दोनों की फाइटिंग होगी, मरेगा तो पहले वाला ही, तो पहले वाला तो गया बाद वाला रह गया, इसलिए इसका नाम आपने क्या रख दिया, पररूप रख दिया है। बात समझ में आ रही है क्या? तो हकीकत में तो ए और ए में वृद्धि संधि होनी चाहिए ना, लेकिन आप तो पररूप के ज्ञान गा रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि किन स्थानों पर आप वृद्धि संधि को बाध करके कौन सी संधि को कर देते हैं, पररूप संधि को, इसलिए किसका बाधक है ये, वृद्धि संधि का। जबकि अयादि संधि का जो बाधक है वो संधि हम पहले ही पढ़ चुके हैं, उसका नाम क्या है, पूर्वरूप संधि है। ए ओ के स्थान पर जो है इस प्रकार का कार्यक्रम ही रहता है आपका, यहाँ पर अलग प्रोग्राम, ठीक है भैया। तो पररूप संधि किसका अपवाद है, तो वृद्धि संधि का अपवाद, और ये बताइए पूर्व रूप किसका अपवाद है, तो अयादि संधि का अपवाद। तो बड़े दिल हैं इन संधियों के, ये एक दे देती है, दूसरा दूसरा दे देती है। चौंतीस के बाद आता है पैंतीस। प्रश्न को अभी तक आपने इस वीडियो के लिंक को अभी आपने शेयर नहीं किया है तो कृपया इसको शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सकें। चौंतीस के बाद हमारा प्रश्न आता है पैंतीसवां, समीचीनम नास्ति। यहाँ पर यह आपको विशेष रूप से पररूप संधि के प्रसंग में सवाल करेगा। उदाहरण भी आपके पररूप संधि के हैं और वो सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण जो आपकी परीक्षाओं में टारगेट करके आपको देता है, जिनसे आपका जी घबराता है, मचलता है, बेचैनी से होती है। तो आइए, कौन सा सही नहीं है, तो सही है उसको ध्यान मत देना, जो गलत है उसको पकड़ लेना। प्र प्लस एजते प्रेजते। प्यारे दोस्तों प्र में क्या है, अ, ये देखिए ऐसी कंडीशन है, प्र अ, उसके बाद में एजते मतलब होता है जाता है, ये धातु है, धातु क्रिया है, क्रिया रूप के पीछे धातु रूप के पहले ए आ गया और आगे देखिए साहब उपसर्ग संबंधी ए आ गया। वैसे तो सामान्य संधि कौन सी होनी चाहिए थी आपकी, वृद्धि, लेकिन नहीं कहते हैं वृद्धि संधि नहीं करेंगे हम, हम करेंगे पररूप संधि। और पररूप संधि में क्या होता है, अ और ए की फाइटिंग होती है तो ए अ मर जाता है, बचता क्या है ए। अब देखिए प्र में ए मिलाओगे तो बताओ क्या बन गया, प्रेजते। इस प्रकार से प्रेजते शब्द का निर्माण होता है। बात समझ में आ रही है क्या भैया? देखो कितना बारीकी है। अच्छा इसका उत्तर आप दे रहे धड़ाधड़ धड़ाधड़ दे दो भैया एक बार, चलो इसका जवाब ही दे दो, फिर आप कहोगे सर हमको जवाब देने का मौका तो देते नहीं हो आप, हम जवाब कहाँ दें, तो फटाक से दे दो भैया। क्या उत्तर है, प्र प्लस एजते प्रेजते सही है कि नहीं है? प्र प्लस एति में प्रेति एक ही मात्रा यहाँ पर, ये सही है कि नहीं है? आगे आपसे प्रश्न कर रहा है परा एजते में परेजते में वास्तव में यहाँ सही है कि नहीं है, और पर एलेती में प्रेलेती जो बना रखा है वो सही है कि नहीं है। तो इस प्रश्न का जवाब आप सबको मिल गया होगा। विशेष यदि आपने वृद्धि संधि के उदाहरण पढ़े होंगे तो वहाँ सारी चीज़ें क्लियर है। प्र प्लस एति में दोस्तों स्थिति क्या है, ये प्र और जो एति है उसमें एक आपकी धातु है जिसका नाम है इण धातु। ये जाने के अर्थ में, गति करने के अर्थ में, जैसे एति मतलब जाता है, इतः मतलब दो लोग जाते हैं और यंती मतलब होते हैं बहुत सारे लोग जाते हैं। तो याद रखिएगा प्र प्लस एति में हमने क्या पढ़ा कि प्र के बाद में या ए और आ के बाद में कोई इण धातु का या एद धातु का रूप आ जाए, या तो इण धातु का हो जैसे एति, या फिर एद धातु का हो जैसे एधते एधेते एधनते, तो फिर वहां पर आप विशेष रूप से याद करिएगा पररूप संधि का प्रसंग होने पर भी संधि कार्य आपको नहीं करना, क्योंकि पररूप क्या कहती है, उपसर्ग का ए हो और धातु का ए हो तो कर दो पररूप। अब पररूप में आप जब रूप बनाते हो तो बनना चाहिए था प्रेति, जैसा सामने आपका बना रखा है। लेकिन हकीकत बात यह है कि इन धातु का रूप पर में रहने पर और वो ए से स्टार्ट हो रहा है तो फिर इन धातु के साथ में गुण नहीं करना, वृद्धि पररूप नहीं करना, वृद्धि संधि ही करना। और वृद्धि संधि में आप सबको पता है कि अ और ए मिलकर के डबल मात्रा होती है और आपका शब्द क्या बनता है, प्रायति। ऐसा होना चाहिए था, ऐसा नहीं है, इसलिए तो ये गलत है और गलत है इसलिए हमारा उत्तर है। ये देखिए दोस्तों, आ ए, आगे है आ और पीछे क्या है ए, ये आपका उपसर्ग का आ हुआ, पीछे धातु का ए हुआ, आ चला जाएगा और ए के समान हो जाएगा, तो आ का अस्तित्व खत्म हुआ, ए हुआ तो परा में पर, ए जते में परे जते, ये भी आपका पररूप संधि का बहुत अच्छा उदाहरण है। इसी प्रकार से प्र में अ, ए लेती में ए, दोनों की फाइटिंग, बचा ए, इस प्रकार से प्र में ए मिलेगा तो प्रेलयति, इस प्रकार से आपके ये रूप हो जाते हैं। बात समझ में आ रही है भैया? सभी के पल्ले पड़ रहा है, मजा आ रहा है आप सभी को? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे चलें, लेकिन वीडियो को लगातार शेयर करते रहें। जितना अधिक आप शेयर करेंगे संस्कृत सरस्वती परिवार बड़ा होगा, समृद्ध परिवार होगा और समृद्ध परिवार के सदस्य और मुखिया सब प्रसन्न रहते हैं। आप भी मुझे प्रसन्न करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो के लिंक को आप क्या करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैला दो, भयंकर आग की तरह लगा दो भैया दुनिया में हर जगह इसको, ठीक है। और जो सरस्वती मोबाइल एप्लीकेशन आपको दिख रहा है, इधर आप देख रहे होंगे, तो प्ले स्टोर पर जा करके आप संस्कृत सरस्वती टाइप करें और साथ ही जो आपका दिखेगा उसको आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करें। वहाँ पर आपको सत्तर टेस्ट सीरीज जब बहुत जल्दी टॉपिक वाइज आपकी चालीस के लगभग और तीस आपके जो है प्रैक्टिस सेट पाठ्यक्रम आधारित जो नवीन संशोधन पाठ्यक्रम आया है एकदम समय ज्ञान, संख्या ज्ञान, राजस्थान के साहित्यकार और अलंकार, इन चार टॉपिक के साथ आप यहाँ पर पढ़ेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस एप्लीकेशन को संस्कृत सरस्वती जो आपको दिख रहा होगा सामने, इसको आप जल्दी से डाउनलोड करें, इंस्टॉल ज़रूर करें, क्योंकि आने वाले समय में आपका संस्कृतशिक्षण के लिहाज से इस एप्लीकेशन का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहेगा, महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। चलिए अगला हमारा प्रश्न है पैंतीस के बाद में अगला जो हम प्रश्न पढ़ रहे हैं वो आएगा हमारा छत्तीसवां। बात समझ में आ रही है भैया? तो ज़्यादा से ज़्यादा लिंक जो है हमारा उसको शेयर करें, यूट्यूब पे लगाया करो, है ना। आप यदि यूट्यूब चैनल चलाते हो तो फेसबुक वगैरह पे आप ग्रुप में शेयर किया करो और मुझे टैग भी किया करो। इसके साथ ही जो है आप एप्लीकेशन में और भी जो चीज़ें हैं उन सब चीज़ों को भी आप शेयर किया करें। सरस्वती परिवार की कोई भी आपको पोस्ट दिख जाए तो उसको आप ईमानदारी से शेयर जरूर किया करें, क्योंकि हमारा परिवार आगे बढ़ेगा तो हम सब बढ़ेंगे, सबका साथ सबका विकास है कि नहीं। आगे बढ़े, ठीक है। टेलीग्राम चैनल भी आप देख रहे हैं, जहाँ पर मैंने आपके ग्रामर में अभी अलंकार के नोट्स भी आपको डाले थे। अलंकार की नोट्स की श्रृंखला में आगे हम और भी संख्या ज्ञान, समय ज्ञान और राजस्थान के साहित्यकार के शानदार नोट्स मैंने तैयार किए हैं, वो भी मैं आपको डालूंगा। तो टेलीग्राम जो हमारा लिंक जो लगातार आपको भेजा जा रहा है नीचे, उस लिंक पर आप क्लिक करें। उस पर क्लिक करते ही आपको टेलीग्राम खुल जाएगा और उस पर आप ज्वाइन करें। टेलीग्राम से लिंक ज्वाइन करने के लिए पहले आपको टेलीग्राम जो है आपके मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करना होता है, तो उसे डाउनलोड करें। <clears throat> जितना अधिक आप डाउनलोड करेंगे उतने फ़ायदा हमको मिलेगा, ठीक है भैया। और ऐप जो है हमारा उसको तो आप लोग कर ही रहे हैं लगातार डाउनलोड, अच्छी बात है, जल्दी से डाउनलोड करें। दस हज़ार एप्लीकेशन हमारे डाउनलोड होने वाला है, महज एक हज़ार और हमको डाउनलोड करना है, तो दो तीन में ये काम हो जाएगा, बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है। आगे बढ़िएगा, प्रश्न संख्या हमारा अगला है छत्तीसवां प्रश्न।
समीचीनम नास्ति, कौन सा समीचीन नहीं है? देखिए पररूप संधि के उदाहरणों में कुछ ऐसे विशेष उदाहरण हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है, उसी से संबंधित ये प्रश्न आपका बता रहा है। देखिए साहब लिखा है मनस प्लस ईशा मनीषा, कर्क अंदु कर्कांधु, सीम अंतः सीमांतः, सीम अंतः सीमंतः। तो कौन सा सही नहीं है उसको बाहर निकाल फेंकिएगा, कह दो गेट आउट फ्रॉम हियर, जल्दी से बाहर कर दो भैया उसको और बता डालो मुझे कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो वास्तव में सही नहीं है। मनसीसा मनीषी मनीषा बना वो सही नहीं है, कर्क अंदु का कर्कांदु बना रखा है वो सही नहीं है, सीम अंत का सीमांत बना रखा है वो सही नहीं है, या सीम प्लस अंत का सीमंत बना रखा है वो सही नहीं है। बहुत प्यारा सवाल है, सभी कमेंट्स करें भैया, जब तक सारे लोग कमेंट्स नहीं करें धड़ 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 तब तक मजा नहीं आता, प्रश्न बनाने का जो है मेहनत का परिणाम वापस नहीं मिलता है, इसलिए जल्दी से आप इसको बताएं भैया। मिला लग रहा है आपको सीमांत गलत है, सीमंत गलत है, करकांदु गलत है, मनीषा गलत है। अच्छा मनीषा तो सही है क्या? कोई बात नहीं। <clears throat> मैं बताऊं उत्तर, ये जो आपका ऑप्शन लिखा कर्क प्लस अंदु में करकांदु कर रखा है, ये बिल्कुल गलत है। अब क्यों गलत है वो सुन लीजिएगा कि एंगी पररूपम के बाद में भी कुछ ऐसे उदाहरण थे जो आपके सिद्ध नहीं हो रहे थे, उनमें पररूप कहने के लिए वार्तिककार कात्यायन का ध्यान गया और उन्होंने एक नियम निकाला, इसका नाम है सकंदवादीषु पररूपम वाच्यम, सकंदवादीषु पररूपम वाच्यम, सकंदवादीषु पररूपम वाच्यम। आपको मैंने बहुत विस्तार से पढ़ाया है कि वार्तिककार ने जो है वार्तिक लिखे और वार्तिक वास्तव में वाक्य रूप होता है, पूरी बात कह देता है खुद ही, इसलिए उसको वाक्यकार भी कहा जाता है और वार्तिक को वाक्य भी कहा जाता है। कहते हैं सकंदु आदिशु, सकंदु आदि, सकंदु, करकंदु, मनीषा, हलीसा, लांगलीसा, कुलटा, मार्तंड, स्मंतक, पतंजलि इत्यादि जो उदाहरण हैं, इन सभी में पररूप कहना चाहिए। पररूप नहीं है प्राप्त, क्योंकि ना ए है ना ओ हर बाद में रस ए हो, ऐसी जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको तो पररूप ही करना है। लेकिन पररूप करते समय ये ध्यान रखना कि प्लस से पहले का जो स्वर है वो, जैसे मनस में अ और उसके बाद में ई, इन दोनों में के साथ साथ यदि पूर्व में जो <clears throat> स्वर है उसके साथ कोई व्यंजन वर्ण है तो उसको भी साथ ले लेना। जैसे मनस में आप किसको लोगे, अस को। <clears throat> तो भाई साहब यहाँ क्या है, इन सभी उदाहरणों में वास्तव में पररूप कहा गया है। अब मनस में अस चला जाता है, मन में ईसा जोड़ोगे तो मनीषा बन जाता है। कर्क प्लस अंदु में भी आपको पररूप ही करना, तो ए और ए है, पहले वाला मरेगा बाद वाला तो रहेगा, तो पहले वाला ए निकलते ही बाद वाला ए जुड़ेगा, तो आपका शब्द करकांदु नहीं बनना चाहिए था, वास्तव में करकंदु बनना चाहिए था। कर्क देश का अंधा कुआ इसका अर्थ होता है। जैसे सक प्लस अंधु शकंदु, कर्क प्लस अंधु करकंदु, है ना, कुल प्लस लटा कुलटा, नोट कुलाटा बनता है। अब बात रही सीमांत की, तो उसको थोड़ा अच्छे समझिएगा। सीमन शब्द में सीम और अंत रहता है। दोस्तों इसमें दो अर्थ लिए जाते हैं। यदि आप सीमा जो अवधि विशेष होता है, दूरी विशेष है, ये अर्थ लेते हैं तो वहाँ पर दीर्घ संधि में ए और ए मिलकर के आ हो जाता है, तो ये उदाहरण भी आपका सही है। और यदि आप मांग सिंदूर आदि जो डालते हैं, चोटी के संवारण करते हैं, सीमंत बनाते हैं, चोटी बनाते हैं, उस अर्थ में लेते हैं तो ए और ए में पररूप होता है। पररूप का मतलब पहले वाला सीम का मैं ए खत्म हुआ, बाद वाला ही रहा, तो पहले वाले में मिल गया ए जाकर, तो सीमंत। तो सीमांत और सीमंत दोनों रूप बनते हैं। जब सीमांत की बात आती है पूछ ले कि बताइए सीमांत में क्या मामला है, तब तो आप दीर्घ संधि बताइए, कोई दिक्कत नहीं है। और यदि चोटी वोटी बनाने के केस संधारण के अर्थ लिया जाए तो वहाँ पर अ मर जाएगा पहले वाला, बाद वाला जाके मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप पररूप संधि बताइएगा, इसमें भी कोई दोष नहीं है। तो सीमंत है और सीमांत दोनों ही रूप साधु हैं, लेकिन करकांदु नहीं बनता। करकांदु में तो भैया एक ही रूप बनेगा, इसका नाम है करकंदु। और यहाँ पररूप संधि का प्रसंग है, इसलिए आप दीर्घ संधि कतई नहीं करेंगे, ये दीर्घ संधि का अपवाद जरूर है। समझ में आई बात? आगे आ जाओ, <clears throat> अगला प्रश्न हम लेते हैं, बहुत ही जोरदार प्रश्न है ये, आज का लगभग दो करोड़ का सवाल आपकी नजरों के सामने, प्रश्न संख्या सैंतीस, बहुत प्यारा सवाल है। लास्ट हम आ गए हैं स्वर संधि के प्रसंग में। अंतिम जो हमारी संधि का प्रसंग होता है स्वर में, उसका नाम होता है प्रकृति भाव, और उसी को मैंने समेट लिया है समीचीनम अस्ति। इस बारे में कह रहा हूं कि जो सही है उसको बताना भाई साहब। प्रकृति भाव प्लुत प्रगृह नित्यम सूत्र करता है, पररूप एंगी पररूपम करता है, प्रग्रह्य जो संज्ञा है, किसी का नाम प्रग्रह देना है तो ईदु दे द्विवचनम प्रगृह्यम करता है, और सर्वे समीचीना सभी सही है। बताओ भाई साहब क्या लिखूं मैं, मैं मजबूर हूं आपके उत्तर की प्रतीक्षा में, और आप लोग हैं कि उत्तर देते नहीं जल्दी से, जल्दी करो और शेयर करो दबा के, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग करें। कल की क्लास में हम लोग देख रहे थे लगभग ढाई से तीन हज़ार लोग देख रहे थे, और मैंने आपसे कहा था कि आप सब लोग टेस्ट के माध्यम से भी जुड़ा करें, अच्छा लगेगा। और आज तो मैंने देखो आपके सामने प्रश्न भी कितने करवा दिए, तेईस चौबीस प्रश्नों से चल करके मैं सैंतीस प्रश्न तक पहुंच गया हूं। तो निश्चित रूप से आप लोगों का मन प्रश्न हो जाना चाहिए, इतने अच्छे प्रश्न मैंने आपके सामने रखे हैं। मिल गया भाई साहब उत्तर वास्तव में क्या है इसका सर्वे, क्योंकि प्रकृति भाव, प्रकृति भाव का मतलब भी मैं बताऊंगा आपको। उसका सूत्र है प्लुत प्रक्रिया नित्यम, पररूप करने वाला सूत्र है पररूपम, और प्रगृह्य संज्ञा जो करता है, किसी का नाम प्रगृह्य देना है, जैसे आपका नाम कुछ हो, मेरा नाम रामकुमार है, वैसे ही इदुदे दिवचनम प्रगृह्य है। दोस्तों प्रकृति भाव क्या होता है? प्रकृति का जो भाव होता है, जैसा है वैसा ही स्वभाव रहे, यानी जैसा संधि विच्छेद है वैसा का वैसा ही संधि का रूप बन जाए, तो उसी को हम प्रकृति भाव कहते हैं। आपने मान लो विच्छेद देखा, कुछ भी विच्छेद किया और आपको जोड़ते समय वैसा का वैसा ही रख दिया। जैसे उदाहरण के लिए मान लो मैंने कहा कि भैया हरि प्लस एतौ का संधि करो, तो आपने वापस हरि एतौ ऐसा ही रख दिया। बोले यार संधि करो ना यहाँ, बोले यार भाई साहब संधि तो प्राप्त होती है, लेकिन कुछ नियम है जिसकी वजह से संधि को रोक दिया जाता है। तो हकीकत में जब संधि आए और संधि नहीं करें, तो संधि नहीं करना भी एक संधि है, उसका नाम क्या है? प्रकृति भाव संधि है। और उसमें जैसा संधि विच्छेद होता है वैसा रख दिया जाता है, और इसका सूत्र प्लुत प्रज्ञाची नित्यम है। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आज है दस करोड़ का हमारा भयंकर सवाल। अब मैंने प्रकृति भाव के कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण भी इसमें समेट लिए हैं। पूछ रहे आपसे कि समीचीनम नास्ति, कौन सा आपका ऑप्शन समीचीन नहीं है, वो आप जवाब दे दीजिए। हरि प्लस एतौ हरि एतौ, लते अमु लते अमु, विष्णु ईमो विष्णु ईमौ, ग्रामे अपि ग्रामे अपि। कौन सा ऐसा उदाहरण है जो संधि नियमों के खिलाफ है, जो प्रकृति भाव के खिलाफ है, जो प्रकृति भाव से गद्दारी मक्कारी कर गया हो? जल्दी से बताओ भैया। और जो उत्तर नहीं दे रहे ना, वो टमक टमक देखो मत, जल्दी से अपने वीडियो को लिंक को शेयर कर दो जल्दी से, ताकि बहुत ज़्यादा लोग इसको देख सकें और ये भयंकर तरीके से आगे फैल सकें। पकड़ में आया क्या?
बताऊं उत्तर? उत्तर है आपका इसमें ग्रामे प्लस अपी ग्रामे पी, ऐसा नहीं बनेगा। क्यों समीचीन नहीं है? उसका कारण है कि ये पद है, सप्तमी का एक वचन है, पद के अंत में ए है, रस्व अ मिला, दोनों की फाइटिंग होगी। वैसे अयादि संधि आएगी, लेकिन हम कह देंगे नहीं यार देखो पद का मामला है और आगे रस्व का मामला है, तो यहाँ पर पूर्वरूप संधि होगी। और पूर्व रूप में आपको पता है ए और ए की फाइटिंग में मरेगा कौन? ए। जीतेगा कौन? ए। तो ग्रामे का वापस ग्रामे, और जो मर जाता है उसका चबूतरा, ये देखिए अवग्रह का चिन्ह हमने लगा दिया और ये आपका शब्द बन गया ग्रामे पी। क्या बन गया? ग्रामे पी। तो यहाँ वास्तव में कौन संधि है? पूर्वरूप संधि होनी चाहिए। चलो कोई बैर नहीं है हमारा, कोई तो संधि है ही, यहाँ मैंने संधि का नाम तो लिखा भी नहीं, लेकिन ये जो रूप बनाया ना आपने, अ जो लिखा है वो गलत रूप है, क्योंकि अ तो मर गया एक तरह से, अ तो जो है एक ही समान ही हो गया, तो इसलिए आपका ये लिखा हुआ गलत लिखा हुआ है। अब आ जाओ हरि एतौ में आपने संधि क्यों नहीं करी? प्यारे दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे यहाँ दीर्घ ई है, बाद में असमान स्वर ए है, तो यण संधि होनी चाहिए, होनी चाहिए ना। और यहाँ देखो हरि की जगह होना चाहिए हरिय, और उसके बाद में ए मिलेगा तो यहाँ होना चाहिए हरिये तौ, ऐसा रूप बनना चाहिए। यहाँ लते अमु में आप देखेंगे ए है पद के अंत में और उसके बाद में रस अ है, पूर्व संधि, पूर्व संधि होनी चाहिए थी। यहाँ विष्णु इमौ, ऊ के बाद में असमान स्वर है, ऊ के बाद में आप जो है असमान स्वर होने पर यण संधि अन्वय की तरह करना चाहिए था। तो बोला सब होने के बावजूद भी क्यों नहीं हुआ? उसका कारण है कि यहाँ इन तीनों ही उदाहरणों में प्रकृति भाव हुआ है। कहा ये प्रकृति भाव क्या है? तो जैसा संधि विच्छेद वैसा ही संधि रूप रहता है, तो उसे हम प्रकृति भाव कहते हैं। और यहाँ कौन प्रकृति भाव करता है? तो आपका एक बहुत ही प्रसिद्ध सूत्र है, ईदुदेद द्विवचनम प्रग्रह्यम, ईदुदेद द्विवचनम प्रग्रह्यम। ये सूत्र क्या कहता है कि द्विवचन का कोई रूप हो, है ना, एक वचन द्विवचन, द्विवचन का रूप हो और उसके अंत में दीर्घ ई, दीर्घ उ या दीर्घ ए हो, है ना, तो वो आपका प्रगृह्य कहलाता है। और ऐसे शब्दों के बाद में कोई भी स्वर हो तो वहाँ संधि कार्य प्राप्त होने पर भी स्वर संधि कार्य नहीं किया जाता, इसे ही प्रकृति भाव कहते हैं। संधि प्राप्त है, संधि नहीं कर रहे, तो संधि नहीं करना भी एक संधि, उसका नाम प्रकृति भाव है। ये देखिए हरि शब्द के रूप चलाओगे, हरि ही हरि द्विवचन रूप है, दीर्घ ई अंत में है। लता लते द्विवचन का रूप है, दीर्घ ए अंत में है। विष्णु हो विष्णु द्विवचन का रूप है, दीर्घ उ अंत में है। तो ऐसे द्विवचन वाले शब्द जिनके अंत में दीर्घ ई, दीर्घ उ या दीर्घ ए हो, तो उसके बाद में किसी भी स्वर के रहने पर कोई संधि कार्य नहीं किया जाता है, यानी रूप वैसा का वैसा ही रह जाता है। और ये जो आपसे कह रहा है वो आपका बहुत ही अपना निजी साथी है, सूत्र है ई दू दे द्विवचनम प्रग्रह्यम। हो गया भैया। इस प्रकार से आपका ये अड़तीसवां प्रश्न भी पूर्ण होता है।
और इसी के साथ में स्वर संधि की जो क्रमबद्ध तरीके से तारतम्यता के साथ जो भी आपके लिए विशेष उदाहरण थे, वो सारे उदाहरण भी पूर्णता को प्राप्त हो जाते हैं। मैं समझता हूँ आज की ये सीरीज़ भी आपके लिए विशेष उपयोगी रही होगी। इसको पढ़ करके भी आपको अतः आनंद आया होगा। और मेरे प्यारे साथियों, आपसे इतनी तो अपेक्षा मैं रख सकता हूँ कि आप इस संधि की वीडियो को देखने के बाद गदगद हो गए होंगे और इस गदगद, इस अनुभूति में सुखद अनुभूति के साथ ही इस वीडियो के लिंक को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, भयंकर रूप से इसको आप फैलाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जुड़ सकें। बहुत बहुत धन्यवाद, इतनी अधिक संख्या में आज लोग पधारे आप और इस वीडियो को आपने देखा। लाइक करना नहीं भूलें, शेयर करना नहीं भूलें। अब तक भी आपने संस्कृत सरस्वती मोबाइल एप्लीकेशन साइड में देखो, देखो राइट साइड में दिख रहा होगा आपको, अभी भी डाउनलोड नहीं किया तो इसको डाउनलोड करें। आप कोर्स का सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो मत लो, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे नाम मात्र में इतना गजब का मैंने आपको दे रखा है, वहाँ शानदार तरीके से बना करके आपके सामने रख रखा है। संस्कृत ग्रामर की आपके 100 घंटे की क्लास, शिक्षण विधियों की 60 घंटे की क्लास, प्रिंटेड नोट्स हैं, हैंड राइटिंग नोट्स हैं, टेस्ट पेपर भी आपके अभी मैं डालूंगा, ऐसा नहीं कि डालूंगा ही नहीं, सबके डालूंगा, गजब का डालूंगा। पहले आप पढ़ते रहें, वीडियो को लगातार दे, ड-, करते रहें, जिसमें आपके वीडियो डाउनलोड भी होते हैं, सारी चीज़ें हैं, आप उनको डाउनलोड करके बाद में भी आप देख सकते हैं, सारी सुविधाएं रहती हैं, आगे पीछे भी आप कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन भी है, उनको आप प्ले स्टोर पर जा करके संस्कृत सरस्वती टाइप करें और जल्दी से डाउनलोड करें। कोई बात नहीं किया हो तो आप यूट्यूब से जुड़े हैं तो यूट्यूब पर भी आप बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि जैसे हमारा वीडियो है आपको नोटिफिकेशन चला जाए। और इसके अलावा भी विशेष बात आपके लिए ये भी है कि टेलीग्राम का जो लिंक आपको लगातार दिया जा रहा है उस टेलीग्राम से भी जुड़ें ताकि आपको अलंकार की जो शानदार पीडीएफ नोट्स मिली हैं उसी तरह के आपके शानदार नोट्स, समय ज्ञान, संख्या ज्ञान और भी बहुत सारी चीज़ें हमारी टेस्ट पेपर आदि होते हैं वो भी चलते रहेंगे। मोबाइल एप्लीकेशन में आने वाली जो 70 टेस्ट पेपर की सीरीज होगी वो सबके लिए मुफ्त होगी, इसलिए मोबाइल एप्लीकेशन को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा डाउनलोड करें। कल की क्लास में आप लगभग ढाई से तीन हज़ार लोग पधारे थे। आज शाम की क्लास में मुझे आशा और उम्मीद है कि हम 5000 का आंकड़ा जो है हमारा प्राप्त करेंगे और जो संस्कृत शिक्षण के इतिहास में अपने आप में एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी। आप लोग बस सहयोग बनाए रखिएगा, इसी तरह पढ़ते रहिएगा। और जो नया अपने टॉपिक जुड़े हैं, समय ज्ञान, संख्या ज्ञान, अलंकार आदि का, उनकी क्लास भी लगातार आप सबको पता है कि शाम को अपनी क्लास होती है, तो उस क्लास को भी आप मिस मत करिएगा, क्योंकि जो जितना अच्छा मैं आपको पढ़ा सकता हूँ, अभी अपना समय ज्ञान की क्लास चल रही है तो शाम के सात आठ से सात से आठ चल रही है, उसको आप ज्वाइन करें। इसके बाद हम संख्या ज्ञान पढ़ेंगे, संख्याओं को कैसे हम संस्कृत में लिखते हैं पूरा याद करवाऊंगा आपको। संख्या यदि आपको याद नहीं है कि साहब 19 को कितना बोलते हैं तो मेरी गारंटी अपने आप याद हो जाएगा वो, बस आप क्लास को ज्वाइन करें। इसके साथ ही आपका अलंकार का टॉपिक है, वो अलंकार का टॉपिक भी मैं आपका करवाऊंगा। और उसके बाद में राजस्थान के जो साहित्यकार हुए हैं, हमारे हमारे एक बहुत बड़े कवि हुए थे माघ, वहाँ से लेकर के आज तक न जाने कितने साहित्यकार हमारे राजस्थान की धरती ने दिया है। जैसे हमने दुनिया भर के वीर दिए ना, अरे रण भूमि है, यहाँ योद्धा भी पैदा होते हैं, संत भी होते हैं, यहाँ सतियाँ भी पैदा होती हैं, जोहर करने वाले वीरा वीर भी और वीरांगनाएं भी पैदा होती हैं। उन्हीं के मध्य कई साधु सन्यासियों के मध्य में हमारे यहाँ पर बहुत सारे साहित्यकार भी जन्मे हैं। उनके बारे में भी डिटेल में उनकी रचनाओं को साथ लेकर आपके साथ आऊँगा।
और जितना अधिकतम एक अध्यापक आपके साथ काम कर सकता है, मेहनत कर सकता है, रात दिन आपके साथ जुड़ा हूँ और बढ़िया तरीके से आपके साथ कर रहा हूँ। आप लोग भी प्यार प्रेम दे रहे हैं। वीडियो को शेयर किया करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जुड़ा करो, अधिकतम प्रयास हो। दस लाख विद्यार्थी हैं, सपना है, एक छोटा सा सपना, हर विद्यालय में शिक्षक अपना। मेरे जो विद्यार्थी है वो मेरा गौरव है, आप सबके मान सम्मान के लिए मैं अब सारा काम कर रहा हूँ। मेरे जीवन के दो घंटे जो इसमें से यदि मैं आपके लिए दे दूँ और उस दो घंटे की मेहनत से यदि आपकी ज़िंदगी के चालीस साल संवर जाए तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा सौभाग्य मेरा और कुछ भी नहीं है। संस्कृत की सेवा करनी है, माँ शारदे का आशीर्वाद प्राप्त करना है। हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, चल रहे हैं, लेकिन जीवन की सार्थकता मुझे चाहिए। हिंदुस्तान की पाँच करोड़ आबादी संस्कृत पढ़ती है, चाहे वो CTET के माध्यम से पढ़े, चाहे किसी अन्य के माध्यम से पढ़े, शिक्षक भर्ती से पढ़े, चाहे विदाउट शिक्षक भर्ती के पढ़े, मैं उन सब के सामने जाकर उनको संस्कृत सिखाना चाहता हूँ, संस्कृत का सरल रूप देना चाहता हूँ। इस महायज्ञ में आप लोगों के द्वारा मुझे सहयोग चाहिए। वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर किया करें और इसके बेल आइकन को भी आप क्लिक करें ताकि घंटे से आपको पता चल जाए। सरस्वती मोबाइल एप्लीकेशन में न्यूनतम शुल्क में आप लोगों को ये सारा कोर्स मिलता है। आप चाहें तो उसको लेवे, नहीं लेवे तो भी कोई बात नहीं, लेकिन डाउनलोड आप जरूर करें क्योंकि इसमें आपको टेस्ट पेपर मिलने वाले हैं आगामी समय में। ठीक है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन करें। बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः आप सभी को सुबह का बहुत प्यार भरा नमस्कार। मिलेंगे कल इसी तरह हमारी वही वापस आठ से नौ बजे टेस्ट क्लास में, जिसमें हम कल चर्चा करेंगे व्यंजन संधि के बारे में। और शाम की जो आज हमारी रात की क्लास होगी उसमें घड़ी का ज्ञान जो हम कर रहे थे, समय ज्ञान, उसको हम आगे बढ़ाएंगे। आशा करता हूँ आप बहुत अधिक संख्या में आज लोग पधारेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। सुप्रभात। जय हिंद, जय राजस्थान, जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम।